सीएसडीएस के भारतीय भाषा कार्यक्रम की तरफ से प्रतिमान व्याख्यान श्रृंखला में आप सभी का स्वागत है। आज के हमारे वक्ता हैं डॉक्टर रमाशंकर सिंह। आ, सबसे पहले मैं औपचारिक तौर पर उनका परिचय करवाना चाहूँगा आप सभी आ, आ, लोगों से। रमाशंकर सिंह की स्नातकोत्तर तक की शिक्षा साकेत कॉलेज अयोध्या में हुई है। गोविंद बल्लभ पंत सामाजिक विज्ञान संस्थान झूसी प्रयागराज से 2017 में इन्होंने डीफिल यानी डॉक्टरेट की उपाधि पाई। उनका थीसिस या डॉक्टोरल डिजर्टेशन आरंभिक भारत में सबॉल्टर्न जातियों की प्राकृतिक संसाधनों पर निर्भरता, उस राज्य उस पर राज्य के नियंत्रण की पड़ताल करता है। उन्होंने 2017 में ही बुंदेलखंड के अति हाशियाकृत समुदायों से संबंधित परियोजना में काम किया, जो सरकारी योजनाओं तक उनकी पहुंच के मूल्यांकन को समर्पित थी। 2018-20 के दौरान वे भारतीय उच्च अध्ययन संस्थान आईआईएस शिमला में फेलो भी रहे, जहां रहते हुए उन्होंने अपनी यह किताब लिखी जिसका नाम है नदी पुत्र, उत्तर भारत में निषाद और नदी। यह सेतु प्रकाशन से 2022 में छपी है, यानी हालिया प्रकाशित हुई है। इस समय वे डॉक्टर अंबेडकर विश्वविद्यालय दिल्ली के Centre for Research and Archiving in India and Indigenous Knowledge and Language System में एकेडमिक फेलो हैं और मध्यकालीन भारत के आर्काइव तक राह खोजने के लिए इस समय फारसी सीख रहे हैं। इनके अकादमिक प्रकाशन की फेहरिस्त काफी लंबी है। बांस पर आश्रित जातियों, घुमंतु एवं विमुक्त समुदायों के इतिहास, भाषा, संस्कृति, राजनीति और जीवन बोध एवं भारत के संविधान पर उनके पर्चे ईपीडब्ल्यू, आलोचना, सीएसडीएस के जर्नल प्रतिमान और नया पथ में प्रकाशित हैं।
विभिन्न विद्वानों द्वारा संपादित किताबों और ज्ञान कोशों में भी उनके दर्जनों अध्याय प्रकाशित हुए हैं, जैसे People's Linguistic Survey of India के उत्तर प्रदेश खंड के लिए लेखन, अनुवाद और सह संपादन का काम उन्होंने किया है। जवाहरलाल नेहरू के सांस्कृतिक विचारों को केंद्र में रखकर उन्होंने एक और किताब का संपादन किया है जो लोक भारती इलाहाबाद से प्रकाश्य है। संप्रति नेहरू के जीवन पर एक और किताब सह संपादित कर रहे हैं जिसका वितान अपेक्षाकृत काफी बड़ा है। साथ ही साथ वे उत्तर प्रदेश के घुमंतु समुदायों की राजनीति, संस्कृति और उपनिवेश से उनकी भिड़ंत पर अपनी किताब को अंतिम रूप दे रहे हैं। यह किताब इंसान, जानवर और लैंडस्केप के बीच की कहानी कहने के साथ उनकी वर्तमान राजनीतिक कोशिशों और गुंजाइशों को भी दर्ज करेगी। आ, उनका आगामी रिसर्च प्रोजेक्ट भारत की संविधान सभा की बहसों को लेकर है। आ, अंत में रमाशंकर अकादमिक होने के साथ साथ असरदार फेसबुकिया भी हैं, यानी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी हैं। रमाशंकर आइए।
प्रभात जी का बहुत बहुत शुक्रिया और निष्कांत जी का भी। ये दोनों लोग हेतु बने मुझे। अच्छा तो जोर से बोलता हूँ। हाँ तो एक अच्छा ठीक है, चलिए। हाँ तो ये मामला सही है। तो सबसे पहले तो मैं प्रभात जी को ही शुक्रिया कहूँगा, निष्कांत जी को, कि ये दोनों लोग हेतु बने यहाँ पर ये बात रखने के लिए। और सीएसडीएस की जो सम्मानित फैकल्टी गण है उनका मैं शुक्रिया ही उनको भी कहूँगा कि वो सुनने आए मुझे। और ये मेरे लिए दो कारणों से खुशी का मौका है। एक तो कि मुझे अपनी बात रखने का मौका मिला। इस देश के अधिकांश लोगों को अपनी बात रखने का मौका ही नहीं मिलता, तो जिसको भी मौका मिल जाता है वो कम से कम खुश तो हो ही जाता है। तो उस तरीके से मैं भी खुश हूँ। और जिनके बारे में मैं बात करने जा रहा हूँ उनको भी कभी बात करने का मौका मिलता है, लेकिन कोई सुनता नहीं है। तो जब मैं उनसे बात करता था तो बहुत खुश होते थे, तो उनकी तरफ से भी मैं आप सबको शुक्रिया कहूँगा। दूसरी बात यह है कि औपचारिक रूप से ही इस व्याख्यान का नाम है प्रतिमान व्याख्यान श्रृंखला। तो ये मेरे लिए बड़ी अच्छी बात है कि 2015 में मैंने एक लेख भेजा प्रतिमान में, और उसके रिव्यूअर ने लगभग 1300 शब्दों का एक रिव्यू भेजा और दिल दहलाने वाला और मन जिसको पढ़ के बैठ जाए। लेकिन उसमें अंत में उन्होंने लिखा कि हाँ इतने इतने सुधार हैं, आप कर लीजिए तो आपकी पेपर छापा जा सकता है। आज भी मैं उसी हैसियत से बोलने जा रहा हूँ कि आप, मैं जो बोलूँगा आप बिल्कुल वैसी ही टिप्पणियां करें जिससे मैं इस बात को और अच्छे से सुधार सकूं।
तो उसके बाद प्रतिमान में दो लेख और भी छपे। उसमें एक लेख ने इस किताब की भूमिका तैयार की जो निषादों के बारे में प्रतिमान में छपा था। तो वास्तव में वही एक लेख था जिससे मुझे फेलोशिप मिली। तो या कहते हैं कि जो घूम फिर के वहीं वापस आ जाना, तो ये सीएसडीएस का माल मत्ता घूम फिर के यहीं आ गया है। तो ये मेरे लिए अच्छी बात है कि मैं उस सारे अनुभव को आपके साथ साझा कर रहा हूँ। व्याख्यान का जो शीर्षक है वह दो भागों में बटा है। एक जो उसका मुख्य है कि शास्त्र, अभिलेखागार और मानवीय अनुभव। तो ये तीनों बातें बिल्कुल स्पष्ट स्पष्ट हैं। अब जब हम शास्त्र कहते हैं तो उसका क्या आशय है, यानी जब इस किताब में शास्त्र शब्द उल्लिखित किया गया है तो उसका क्या आशय है, और जब हम अभिलेखागार कह रहे हैं उसके बारे में सारे लोग जान रहे हैं। मानवीय अनुभव चूंकि हर मनुष्य अपने आप में एक जुदा है तो वह थोड़ी अलग कहानी कहता है। मैं ये कहना चाह रहा था कि ये तीनों चीजें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं और अलग-अलग हैं। ये तीनों चीजें आ, जिसे आप इतिहास कहते हैं, समाज विज्ञान कहते हैं, सोशियोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी कुछ भी कहते हैं, उसको प्रभावित करती हैं। और विषय जो है वो निषाद और नदी के बारे में है। तो पहले नदी के बारे में बात कर लें। और यहाँ पे तो कुछ उस्ताद लोग बैठे हैं जिन्होंने नदियों पे काफी काम किया है। उदयन जी ने तो यमुना नदी पर काफी काम किया है। दिल्ली के इधर यमुना पे तो चूंकि उनकी पहुंच में है तो दिल्ली के आसपास के इतिहासकार यमुना पे काफी काम करते हैं। ये एक जनरलाइजेशन भी हो सकता है। और उधर वाले उस पे गंगा जी पे बहुत काम करते हैं। तो जो काम हुए हैं वो दो तीन तरीके के हुए हैं, पोल्यूशन पे हुए हैं, और आधुनिक राष्ट्र राज जब बनने लगा तो कैसे उन्नीस सौ अड़तीस से ही नेहरू जी और उनके साथियों ने नदी को प्लान करने का प्रयास किया, उसको कंट्रोल करने का प्रयास किया और सारी चीजें, या बांध बने उससे बहुत सारे लोग घर बेघर हो गए, तो उनके जो अनुभव हैं उनको दर्ज करने का काम किया गया। दूसरा जो काम है वो नदी की प्रशंसा में बहुत ज्यादा है, एक नॉस्टैल्जिया जैसी है कि आह गंगा वाह गंगा, इस टाइप का बहुत सारा आपको हिंदी में अंग्रेजी में खूब लिटरेचर मिलेगा। और उसके किनारे जो चीजें हुई हैं वह, और पूजा गंगा की लोग क्यों करते हैं, उससे उनका जीवन कैसे जुड़ा, इस पे खूब आ, लोगों ने काम किया है। और वो शास्त्र से उनके जो प्रमाण आते हैं वो शास्त्रगत प्रमाण आते हैं।
इसकी दिक्कत यह रही है कि उसमें मनुष्य गायब है, उसमें मनुष्य है ही नहीं। कभी कभी तो मैं अचरज में पड़ जाता हूँ कि गंगा नदी पर इतनी मोटी किताब लिख गई, उसमें कहीं मनुष्य ही नहीं दिखे और पानी ही दिखा, और जैसे वो किसी वाटर बॉडी का तो इतिहास लिख रहे हैं, लेकिन उसका जो मनुष्य से जो रिश्ता नाता है उस उसके बारे में नहीं लिख रहे हैं। मनुष्य से रिश्ते नाते के बारे में बात अगर वो कर रहे हैं तो उसमें स्पेसिफिक नहीं हो पाते कि क्या इस नदी का किसी नदी का कोई सामाजिक परिप्रेक्ष्य भी है, उसका लोगों की जिंदगानी से कोई उसका कोई संबंध भी है, और जो उसके प्राइमरी स्टॉक होल्डर हैं मसलन निषाद, क्या वह भी उसमें शामिल हैं? तो उस तरीके की चीजें उसमें नहीं दिखती। अच्छा, और जब निषादों पर लोग काम करना शुरू करते हैं तो एक सुविधा यह होती है कि वह नेशनल आर्काइव जाते हैं या जो रीजनल आर्काइव्स हैं वहाँ जाते हैं और उससे इतिहास निकालते हैं और वह उपनिवेश की आलोचना करते हैं कि उपनिवेश ने निषादों को किस तरीके की एक खास अस्मिता में ढाल दिया। तो ये काम वहाँ खत्म हो जाता है। तीसरे तरीके का काम यह है कि वह बिल्कुल उनकी जो आज की राजनीति है, आज का जो समाज है, उसके बारे में काम करते हैं और बताते हैं कि निषादों के साथ दिक्कत क्या है, वो क्या कर रहे हैं। लेकिन इन तीनों में क्या कोई ऐसा संबंध स्थापित किया जा सकता है? और अगर कोई ये संबंध स्थापित करता है तो क्या ये जबरिया संबंध है कि थोड़ा सा शास्त्र ले लो, थोड़ा सा आर्काइव ले लो और थोड़ा सा फील्ड कर लो और उसको सब मिला दो, मिक्स बेज बना दो, तो क्या ऐसा कोई इतिहास लिखने की कोशिश है? या इसको इस तरीके से देखा जाना चाहिए कि जो शास्त्र है, जो आर्काइव है और जो उनका अनुभव है किसी समाज का, वो कैसे आता है, और जो लिखता है, जो पढ़ता है, यानी जो पीएचडी कर रहा है, जो प्रोफेसर है या कहीं जिसकी जो बोलने की हैसियत में है, जिसकी बोलने की औकात है, उसका इन सारे समूहों से क्या रिश्ता नाता है, वह कैसे देखता है, और वह सारे समूह यानी निषाद किस तरीके से अपने अनुभव को आपसे बताते हैं, किस तरीके से वो इतिहास को देखते हैं, किस तरीके से वह आर्काइव को देखते हैं। जब मैं कह रहा हूँ आर्काइव को देखते हैं तो इसका आशय ये है कि जो निषादों के बुद्धिजीवी हैं वो आर्काइव से निकली सामग्रियों को कैसे देखते होंगे, तो इस सबको बताया जाना चाहिए, इसको समझा जाना चाहिए। तो ये इस किताब की पृष्ठभूमि थी। तो अब इसको मसलन ऐसे लीजिए कि जो निषादों के बारे में आरंभिक भारत में इतिहास लेखन हुआ उसके बारे में जब आप पढ़ेंगे तो आप पाएंगे कि भाई दो दो तीन तरीके की उसकी थ्योरी है कि वो इसके किनारे ही रहते थे, नदियों के किनारे रहते थे, तो इसलिए वो नाव चलाए, पेशे से उनकी जात निकली। दूसरी जो है कि जो स्मृतियों को आधार बना के कहते हैं कि जो ब्राह्मण पुरुष और शूद्र स्त्री के संयोग से जो संतानें पैदा हुई वो निषाद हुई। तो जो लोग चातुर्वर्ण व्यवस्था पे काम कर रहे थे, मसलन रामशरण शर्मा या विवेकानंद झा, इस तरीके के काम में बताते हैं कि कैसे अलग अलग जातियों का बहुगुणन हुआ और उसमें ये कुछ खास जातियां आई, कुछ खास तरीके के पेशे अपनाने लगी। वहां पढ़ते हुए आप पाते हैं कि इन सारी जातियों के प्रति एक अजीब किस्म का बोध है कि उनको काले रंग वाला, घुंघराले बाल वाला, छोटे कद वाला, गुस्सैल, इस तरीके से चित्रित किया गया है। और आज की भाषा में कहें तो उनको असभ्य रूप में चित्रित किया गया है। और जैसे लग रहा है कि शास्त्रों में जिनके पास पावर है वह उनको सभ्य बनाने का कोई तरीका खोज रहे हैं, और अगर वे कुछ आ, अपनी बात रख रहे हैं तो वह बात जो है उस समय के राज्य की संरचना के खिलाफ जाता है। जैसे कि आप अगर आप महाभारत में पढ़ें, जहाँ पे द्रोणाचार्य और एकलव्य और पांडवों कौरव जाकर मिल रहे हैं, तो वहां पर जब इसका अंगूठा मांगा जा रहा है, काटा जा रहा है इसका एकलव्य का, तो आप देखते हैं कि ऐसा लग रहा है कि जैसे वह कोई अवांछित जैसी चीज है और इसका अंगूठा काट लिया जाए तो मामला साफ हो जाएगा, सही हो जाएगा। एक बात ये हो गई ऊपर की तरफ से। अब ये सारी बातें बहुत बाद में जब आप आते हैं और जो उनके प्रति रवैये शास्त्रों में व्यक्त किए गए, शास्त्रों का मतलब धर्म सूत्रों में, धर्म सूत्रों में, स्मृतियों में और निबंधों में जो डाइजेस्ट लिखे गए उसके धर्म धर्मशास्त्रों के, उसमें फिर जो रामायण, महाभारत, पुराण और संस्कृत का जो लौकिक साहित्य है उस सब में, फिर जो मध्यकालीन भारत में जो अवधि का, ब्रज का, इस इस तरीके का जो साहित्य है, मध्यकालीन भक्ति साहित्य, उसमें जो इनके बारे में बातें की गई वह जो सारी बातें हैं उसमें आप पाएंगे कि ऊपरी वर्गों का इनके प्रति एक हिकारत का भाव है। ठीक, तो कुछ लोग कहते हैं कि पहले से हिकारत का भाव था और ये वही सब चला आ रहा है। दूसरा, ये अंग्रेज बहादुर आ रहे हैं, वो आर्काइव में अब सूचनाएं इकट्ठी कर रहे हैं, सारी बातें कर रहे हैं, क्रिमिनल ट्राइब एक्ट ला रहे हैं, और क्रिमिनल ट्राइब एक्ट ला रहे हैं तो निषादों को क्यों इसमें शामिल कर दे रहे हैं क्रिमिनल ट्राइब में 1871 में? कारण यह है कि जो जाति को लेकर मुख्य धारा के इतिहासकारों और समाजशास्त्रियों की समझ रही है, वह जमीन को लेकर रही है कि जमीनी संबंध लोगों के कैसे रहे, किसके पास जमीन है, किसके पास जमीन नहीं है। ऊपर के दो तीन वर्गों के पास माना जाता है जमीन है, नीचे के वर्ग यानी शूद्र वर्ण में शामिल जातियों के पास जमीन नहीं है, इसलिए उनकी सेवा कर रहे हैं और इस संबंध को व्याख्यायित किया जाए। और यह इसलिए है कि वो खेती कर रहे हैं और खेती से निकली संरचना को अगर आप व्याख्यायित कर देंगे तो आप यह बता सकेंगे कि किसी दलित का किसी ब्राह्मण के साथ क्या संबंध है। और तब आप बहुत आसानी से बता ले जाते हैं कि उनको चूंकि दक्षिणा चाहिए था, अपने खेतों में काम करने के लिए सस्ता श्रम चाहिए था, इसलिए अनटचेबिलिटी और ये सारी चीजें उपलब्ध हुई। लेकिन यह जो परिप्रेक्ष्य इस बात की व्याख्या नहीं कर पाता कि जो लोग खेती नहीं कर रहे थे वो कहाँ थे, मसलन निषाद, तो वह छूट जाते हैं और इस व्याख्या में अट नहीं पाते। तो उनके बारे में जब तो प्राचीन इतिहास वाले मौन हो जाते हैं और इधर अंग्रेज बहादुर आते हैं तो सोचते हैं कि ऐसा कोई आदमी बचे ना इस भारतीय धरा पर जो उनकी प्रजा न बन जाए। तो जो लोग बसे हुए थे, मसलन ऊपरी जातियों के लोग, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, जो मुख्य भूमियों पर बसे हुए थे, उनको प्रजा बनाना तो बहुत आसान हो जाता। जो लोग मुख्य भूमियों पर नहीं बसे हुए थे, मसलन सीमांतों पर, समुद्र तटीय इलाकों में, वनों में, पर्वतों की तलहटी में या नदियों के किनारे, उनको प्रजा बनाने में दिक्कत आ रही थी और वो उस तरीके से उनके आज्ञापालक समाज में नहीं आ पा रहे थे, जैसे दूसरी जातियां और दूसरी समूहों के लोग आ रहे थे। तो उनको कहा गया भाई साहब आप इधर आइए। और दूसरा ये था कि नदियों को कंट्रोल करना, उन पर अपना कब्जा जमाना, तो वह उस उसको भी एक ही समय में कब्जा जमाया गया। एक तरफ तो उनको अठारह सौ इकहत्तर के बाद क्रिमिनल ट्राइब में ले आया गया, दूसरी तरफ नदियों पर इस तरीके से कानून लाए गए कि जगह जगह नदियों की पैमाइश की गई, कहाँ कितनी गहरी नदी है, कहाँ कितनी चौड़ी नदी है, कौन कहाँ से कहाँ तक जाएगा, कितना टैक्स लिया जाएगा, कितना टैक्स नहीं लिया जाएगा, कितने आदमी बैठेंगे, कितने आदमी नहीं बैठेंगे। तो पूरा इनका जो मामला है वो कंट्रोल कर लिया गया। अब इस सारी पृष्ठभूमि के साथ आधुनिक भारत में जैसे ही निषाद जन प्रवेश करते हैं तो अब यह है कि जो स्मृतियां हैं, जो टेक्स्ट हैं, उसका एक तरीके से कोडिफिकेशन हो रहा है उपनिवेश के समय में, वह बात हो रही है। दूसरा, कानून बनाए जा रहे हैं, वह बात हो रही। स्मृतियों और ये संहिताओं का कोडिफिकेशन और कानून, ये सारी चीजें इनको थमाई जा रही हैं। इनको एक तरीके से फिर वही एक अस्मिता को अभ्यर्पित करने के लिए, इम्बाइब करने के लिए मजबूर किया जा रहा है कि आप यह मान लें कि आप क्रिमिनल ट्राइब हैं, आप यह मान लें कि आप उन्नीस सौ बावन के पास, बावन के बाद डी नोटिफाइड हैं, और आप यह मान लें कि आपका विकास करने की सबसे अच्छी इच्छा भारत के राज्य को है, वो चाहे उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले वाला राज्य है या चाहे उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद वाला राज्य है। तो ये सारी बातें जो हैं वह आर्काइव में और टेक्स्ट में तो दिखती हैं। अब क्या होता है कि जब ये समाज, इस इस पूरे समाज को दो तरीके से लोग देख रहे हैं, एक खुद वह जिनके पास पावर है यानी उच्च वर्गीय लोग, वह लोग जो पढ़े लिखे हैं। पढ़े लिखे लोगों को भी मैं उच्च वर्ग में ही मानता हूँ। अभी इतने निचली जातियों में या दलितों में या अल्पसंख्यकों में इतने लोग नहीं आ पाए हैं कि वो कोई पावर बना सकें। अभी ऊपरी वर्गों के ही लोग पढ़े लिखे हैं और लगभग वो एक पावर स्ट्रक्चर का निर्माण करते हैं। तो वह इन समूहों को जब देखते हैं तो उनके बारे में उन रा, उन राय शुमारियों को जाहिर करते हैं जो शास्त्रों में कही गई है या जो आर्काइव में कही गई। मसलन कि मुगल सराय में एक कहावत है, ना सौ चाई, ना सौ चाई, ना एक मुगल सराय। तो हुआ ये कि मुगल सराय में स्टेशन बनाया गया और जहाँ इसे आप लोग दिल्ली वाले अन्यथा ना लीजिएगा, जहाँ स्टेशन बनाए गए उस दौर में वहाँ बताया गया कि हाँ चोर उचक्के ज्यादा रहते हैं। दिल्ली में बहुत ढेर सारे स्टेशन है, तो इससे कोई इसको चोर उचक्कों का शहर ना माने। तो जहाँ जहाँ स्टेशन बनाए गए वहाँ के लोगों को चोर उचक्का माना जाने लगा। ठीक, और कौन मान रहे थे? ये अंग्रेज बहादुर लोग मान रहे थे और उनके जो भारतीय माताहत मान रहे थे। लेकिन आप देखिए मुगल सराय में कि कहा गया नौ सौ चाई ना एक मुगल सराय, मतलब और चाई क्या है? चाई निषादों की एक उपजाति है। तो माना गया कि जितना एक चाई चोर होता है उस सौ चाई मिलकर भी उतने चोर नहीं होते जितने मुगल सराय वाले चोर होते हैं। तो इसमें ये नहीं पता चल रहा कि मुगल सराय वालों को गाली दी जा रही कि चाइयों को गाली दी जा रही है, यानी निषादों को गाली दी जा रही है। तो यह सारा जो आ, समझ है वह भारतीय समाज में व्याप्त होने लगी, या इसके नदी के किनारे रहने वाले लोगों को कि भाई ये चोर हैं, बदमाश हैं, उचक्के हैं, इनसे आप ठीक से मिले। अभी मात्र 25 दिन पहले यहाँ पर एक कुदैसिया घाट है कश्मीरी गेट से उधर, और राज्यपाल का इधर वो है आवास, मैं उधर से जा रहा था, शाम के पाँच बज रहे थे, तो मैंने पूछा कि भैया इधर यमुना जी जाने का रास्ता किधर है? तो कह कह रहा पगला गए हो क्या? तो हम कहे क्यों? कि तुम्हारा सब छीन लेंगे। अब उन्होंने मेरा बैग देखा तो उसमें लगा कि कुछ रखा होगा। हम कहे नहीं यार ऐसा कुछ नहीं है, मुझे जाने। अब मैं वहां गया तो वहां क्या था कि जो यमुना नदी के किनारे रहने वाले जो गरीब लोग हैं वो, और दिल्ली के जो बेघर लोग हैं वो रह रहे हैं। तो ये कैसे आता है कि उधर चोर रहते हैं, उधर आपको नहीं जाना चाहिए, वहां छीन लेंगे। यह ये जो बात है वो मैंने देखी है कहाँ, कानपुर में, फतेहपुर में, कौशाम्बी में, इलाहाबाद में, बनारस में और चंदौली में। तो यह कैसे आया है? यह इस तरीके से आया है कि जो स्मृतियों में, निबंधों में जो उनके बारे में बात की गई थी, जो उपनिवेश ने उनके बारे में सूचना, समझ और ज्ञान को प्रसारित किया था, वह मुख्य धारा के समाज में पहुंचा। मुख्य धारा ने उसको अपनाया और उसी तरीके से उनसे व्यवहार करने लगे वो लोग। लेकिन यह तो कहानी एक पक्षीय हुई, दूसरे पक्ष की कहानी तो दूसरी तरफ है, यानी समुदाय इसको कैसे देखता है। समुदाय इसको तीन चीजों को तीन अलग अलग तरीके से देखता है। एक तो अपने अनुभव को वो बताता है, हर व्यक्ति कहता है कि मेरा अनुभव जुदा है, प्रमाणिक है, मैं जो कह रहा हूँ सच कह रहा हूँ, तो ऐसा निषाद समुदाय भी कहता है। दूसरी बात यह कि जो शास्त्र है, शास्त्र जितनी ताकत उत्पीड़क को देता है उतनी ही ताकत उसको भी देता है जिस पर उत्पीड़न ढाया जा रहा है। तो ऐसी ही ताकत निषादों को मिलती है कहाँ से? बहुत ही सिलेक्टिवली वो इसका प्रयोग करते हैं शास्त्र का, यानी संस्कृत ग्रंथों का। तब वह स्मृतियों को और इस धर्म सूत्रों को और जो मध्यकालीन भारत में निबंध लिखे गए उनको अवॉइड करते हैं। वह उन जगहों को चुनते हैं जहां पर उनका सही से प्रस्तुतिकरण हुआ है, मसलन रामायण और महाभारत। तो तब वह कहते हैं कि देखिए आपके एक राजा राम हुए थे, आपके मतलब मुख्यधारा के, जब कोई रिसर्चर जानता है तो निषाद उसको मुख्यधारा का ही मानता है, तो ये इसी भाषा में कहता है ना कि आप लोग यहाँ आए हैं, आपके एक राजा राम हुए, तो कहते हैं कि आपके जो राजा राम हुए उनकी हमने सहायता की थी और हमारा एक राज्य हुआ करता था और हमारी ग्लोरी हुआ करती थी, हमारा एक ऋषि हुआ करता था जिसका नाम व्यास है और जिसने कि महाभारत लिखी है। ठीक, हमारा एक लड़का हुआ करता था निशा एकलव्य, जिसका अंगूठा काट लिया गया। तो एक ही साथ में वो क्या करते हैं कि जो गौरव है वह और जो उत्पीड़न है वह, दोनों कहानियां सुनाते हैं और उससे अपने आप को ना केवल इतिहास में ले जाकर स्थापित करना चाहते हैं, बल्कि ये जो इस समय का समाज है और जो उन पर हिंसा ढाई जा रही है, जो बहिष्करण हो रहा है और जो उनकी किनारा कसी हो रही है, उसके बारे में वह आपको अपना पक्ष रखना चाहते हैं, आपके सामने अपना पक्ष रख देना चाहते हैं कि भाई देखिए हमारे साथ ऐसा ऐसा हुआ है। फिर दूसरी बात यह कि आर्काइव, तो आर्काइव जितनी मैं कह रहा था कि जितनी ताकत इतिहासकार को दे उतनी ही अब ये जो क्रिमिनल ट्राइब एक्ट कहता है कि ये लोग बहुत ही बेअंदाज है, इनके बारे में कहा गया कि ये बेअंदाज है, इनको उसमें लाना चाहिए, कंट्रोल में लाना चाहिए। और इधर ये पूरा जो है दिल्ली, अलीगढ़, हाथरस और कानपुर, झांसी, इसके आसपास के इलाकों के जो रेलवे के अधिकारी थे उनको बार-बार अठारहवीं शताब्दी के यानी बिल्कुल अंतिम दशक में अठारह सौ इक्यानवे के बाद 1921 के बीच, अठारह सौ इक्यानवे और 1921 के बीच के बार के बीच में बार बार रेलवे के अधिकारियों को यह चेताया जा रहा है कि देखिए इसमें अगर निषाद आ रहे, मल्लाह आ रहे हैं, चाई आ रहे हैं, बिंद आ रहे हैं, तो इन पर नजर रखिए क्योंकि ये चोर हैं, ये क्रिमिनल ट्राइब हैं और ये उठाईगिरी करते हैं। और हद तो ये हो गई है कि चो, चोरी की, की गई चीजों को बेच देते हैं और उसको पैसा इनके पास ना रहे तो पोस्टल सिस्टम के थ्रू इसको अपने घर भेज देते हैं, तो उनको पकड़ में भी नहीं, पकड़ नहीं सकते, तो इसलिए इन पर नजर रखिए। तो बार बार इन पर नजर रखने की बात की जा रही है और बताया जा रहा है कि ये बेअंदाज लोग हैं। अच्छा, अब इस कहानी को ये कैसे कह रहे हैं? इस कहानी को कह रहे हैं निषाद कैसे कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि देखिए हमसे अंग्रेज बहादुर बहुत परेशान रहते थे और हम कोई भगोड़े कम नहीं है, हम बहुत लड़ाकू हैं और हम फिर ये जो भारत की हर कौम के साथ शुरू होता है उसके लिए अठारह सत्तावन एक मुकाम की तरीके से आता है और वो कहता है, जैसे हर आदमी कहता है कि हमारे पिताजी ये थे, हमारे बाबा ये थे, इसी तरीके से हर समुदाय कहता है कि अठारह सत्तावन में हमारी एक भूमिका थी, हमने अठारह सत्तावन की लड़ाई लड़ी है और अठारह सत्तावन की लड़ाई लड़ने के कारण हमें दंडित किया गया। वो चाहे निषाद हो, चाहे घुमंतु समुदाय में कोई भी सांसी हो या भातू हो या कबूतरा हो, सब कहते हैं कि हम अठारह सत्तावन की लड़ाई हमने लड़ी थी तो इसलिए हमें दंडित किया गया और हम पर क्रिमिनल ट्राइब एक्ट या जराइम पेशा की एक पहचान लाद दी गई है। तो वो इस बात को दोहराना चाहते हैं कि जो आज़ादी की लड़ाई लड़ी गई है वो आपकी ही नहीं है, हमने भी लड़ाई लड़ी है और हमने आपसे ज़्यादा उत्पीड़न सहा है, तो इसलिए हम कहीं से भी आपसे कमतर नहीं है और बेहतर है। फिर क्या होता है कि लोगों को अपने ज्ञान का बहुत घमंड होता है। जो प्रसन्न कुमार चौधरी जी कहते हैं कि भारत की दिक्कत ये रही कि इसमें हाथ और दिमाग कभी एक नहीं हो पाए, और आज भी ऐसा है। शैक्षिक संस्थानों में जो काम माली करता है वो प्रोफेसर नहीं करता, और दोनों के वेतन सम्मान में बहुत ज्यादा अंतर है। तो उस समय भी ऐसा ही रहा। तो क्या हुआ कि ये सम, जो समाज काम कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि नहीं, आप जो काम करते हैं वो तो काम हमारा काम बेकाम थोड़े हुआ, आपका ज्ञान ज्ञान हमारा भी काम ज्ञान है। अब इधर क्या हुआ है 1980 के बाद में कि जो निषाद बुद्धिजीवी हैं इन्होंने अपने लोगों को, अपने महिलाओं, पुरुषों, लड़के लड़कियों सबको बताया है कि आप एक ज्ञानी समाज है, मतलब आप एक ज्ञानी समाज का निर्माण करते हैं और आपके पास जो ज्ञान है वह दूसरों के पास नहीं है। और इसके लिए फिर वह शास्त्रों की मदद लेते हैं और बताते हैं कि हमारे पास इस इस किस्म का ज्ञान है। जैसे एक बार मैंने मुझसे एक आदमी ने पूछा, वहाँ बनारस में राजघाट पर कि अच्छा ये बताइए कि नदी कितनी गहरी है, तो हमके मैं कैसे बता सकता हूँ कितनी गहरी है। तो उसने कहा कि आप बिल्कुल नहीं बता सकते, आप कभी नहीं बता सकते, आपको ये भी नहीं पता है कि नदी में कितनी गहराई कहाँ कहाँ पर है। मुझे ये पता है कि नदी पर कितनी कितनी गहराई कहाँ कहाँ पर है, क्योंकि हम जानते हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि आप कैसे जानते हैं, तो उन्होंने कहा कि दो तरीके से, एक तो हम बाप दादा हमारे काम करते आए थे तो हम इसको जानते हैं, और दूसरा हम इसके बेटे हैं, तो एक तरीके से वो आंगिक रिश्ता उससे नदी से कायम करना चाहते हैं। यही रिश्ता जो पर्वतों के नीचे लोग रहते हैं, पर्वतों की अपनी संतान कहते हैं, या वनों में रहने वाले वनों की संतान अपने आप को कहते हैं, पहाड़ों पर रहने वाले पहाड़ों की संतान कहते हैं। तो एक तरीके से उससे वो अपना एक जैविक रिश्ता कायम करते हुए अपने ज्ञान को आ, सामने किसी के सामने प्रकट करना चाहते हैं कि हमें ज्ञानी माना जाना चाहिए, हमने नदियों में नाव चलाई है और हम नदी को पार कर कराते हैं। और जब वो कहते हैं नदी को पार कराते हैं तो इसके कई अर्थ होते हैं, भौतिक अर्थ, पारलौकिक अर्थ की ये दुनिया से अगर आप दूसरी दुनिया में जाएंगे तो निषाद ही इस नदी के थ्रू आपको पार कराएगा, एक ये। तीसरा इधर क्या हुआ है कि जो ज्ञान की इजारेदारी है वह कुछ लोगों ने, जो ज्ञान की इजारेदारी है वह यह है कि जिसे राज ज्ञान कहेगा वह ज्ञान है, जिसे राज ज्ञान नहीं कहता वो जल्दी ज्ञान नहीं हो पाता। तो उसमें ये हुआ, हुआ कि किस व्यक्ति के पास कितना पर्यावरणीय ज्ञान है, तो इसके लिए अलग से पर्यावरण एवं वन मंत्रालय है, नदियों के मंत्रालय हैं, नदियों पे क्या क्या काम किया जाना चाहिए, कैसे किया जाना चाहिए, उसमें कितनी नदी को कैसे स्वच्छ किया जाना चाहिए, ढेर सारी चीजें हैं, Ganga action plan, Yamuna action plan और दुनिया भर का जो चीज होती रहती है। तो उसमें निषाद समुदाय अब ये कह रहा है कि आप लोग जो कर रहे हैं वो ठीक है, लेकिन हम इसके बारे में बेहतर तरीके से जानते हैं, इसकी जो टोपोग्राफी है उसको हम बेहतर तरीके से जानते हैं, यहाँ पर कहाँ मछलियाँ अंडे देती हैं, कहाँ पर घड़ियाल रहते हैं, कहाँ पर बालू निकाली जानी चाहिए, कहाँ नहीं निकाली जानी चाहिए, नदी अपना मार्ग कैसे बदलती है, कब बदलती है, इसके बारे में हमें ज्ञान है और आप हमसे पूछिए, हमारे ज्ञान को आप सम्मान दीजिए। अब क्या हुआ है कि आप राष्ट्रीय जल नीति देख लीजिए, नदियों के बारे में कोई भी नीति देख लीजिए, तो इन स्थानीय समुदायों को, निषादों को कोई उसमें तवज्जो नहीं दी गई। कारण या माना जाता है कि जो पढ़ा लिखा आदमी है और जिसके पास एक खास किस्म का क्राफ्टेड नॉलेज है, वह किसी चीज को बेहतर तरीके से कर सकता है, ऐसे समुदाय नहीं कर सकते। तो अब वो कहने लगे हैं कि नहीं, हमें भी हुजूर इसमें शामिल कीजिए और हमारे ज्ञान को सम्मान दीजिए, तब मामला जाके बन पाएगा। तो इस किताब में मैं यही सारी बातें कहने का कहने की कोशिश कर रहा था कि किस तरीके से एक समुदाय का निर्माण हुआ, उसकी जीविका सृजित हुई, बनी, वह उसमें काम करने के लिए बाध्य हुए और एक दौर आया कि जब वह इस देश में सबसे ज़्यादा टैक्स देने वाले समुदायों में शामिल थे। अगर आप अर्थशास्त्र पढ़ें और अमरकोश पढ़ें, अग्निपुराण पढ़ें या मध्यकालीन भारत का कोई भी रीजनल लैंग्वेज में किसी भी भाषा को जो उत्तर भारत में जितना मैं समझता हूँ पढ़ें, तो आप पाएंगे कि यह समुदाय टैक्स दे रहा है, अच्छे तरीके से टैक्स दे रहा है। तो ये दो काम कर रहा है, एक तो टैक्स दे रहा है यानी राज्य की संपदा सृजित कर रहा है, और दूसरा राष्ट्र के लिए, राष्ट्र शब्द शायद आपको अच्छा ना लगे, देश या जो भी शब्द आप इस्तेमाल करना चाहें उसके लिए ये धन संपदा सृजित कर रहा है। अच्छा, इस बात के को बहुत समय तक रिकॉग्नाइज नहीं किया गया। इधर क्या है कि इस बात तो वो बार बार कह रहे हैं, वह मुझ पर आश्रित नहीं है कि मैं जाऊं और खोलूं किताब की, बताऊं कि भाई देखो ये अर्थशास्त्र में लिखा है, ये जो है उसमें लिखा है अमरकोश में। नहीं नहीं, वो इस बात से बिल्कुल वाकिफ हैं कि हमने हिस्टोरिकल टाइम्स में क्या क्या किया है और हमने इस देश को बनाया है, और चूंकि हमने इस देश को बनाया है तो इस देश में हमारी भूमिका होनी चाहिए, तो इस देश के भविष्य में या वर्तमान में हमारी भूमिका होनी चाहिए, इसलिए वो इतिहास से ताकत लाते हैं और यहाँ पर एक जो मुख्य धारा की राजनीति है उसमें धक्का मार देना चाहते हैं और कहते हैं हमें थोड़ी सी जगह दीजिए, हमें भी जगह दीजिए, हमने भी देश को बनाया है, ये केवल आपने देश को नहीं बनाया। जैसे आजकल तो सब लोग कहते हैं ना कि राष्ट्र निर्माण ये कर रहे वो कर रहे हम कर रहे हो, लेकिन एक समुदाय के रूप में वह इस बात से बिल्कुल वाकिफ हैं कि इस राष्ट्र को हमने बनाया है, हमने संपत्ति सृजित की है और हम काम कर रहे हैं। अंतिम बात कहकर मैं अपनी बात खत्म करूंगा। उन्नीस सौ बयासी में कुबेरनाथ राय की का ये किताब आई निषाद बांसुरी, तो उसमें वो उनके ललित निबंधों का संग्रह है और उसमें एक निबंध ही है, उसका शीर्षक है निषाद बांसुरी। कुबेरनाथ राय नलबारी असम में रहते थे, अंग्रेजी के वो अध्यापक थे, बाद में वो गाजीपुर आए और वहाँ कुछ दिनों तक रहे, लिखा उन्होंने काफी कुछ। तो उसमें उन्होंने एक वाक्य, एक आ, लंबा पैराग्राफ था जो कुछ इस तरीके से है कि इस धरती के आदि मालिक निषाद ही थे, उन्होंने कृषि करने के तौर तरीके, हल्दी विवाह करने के तरीके और गणना की पद्धतियां खोजी, ये उन्होंने कहा।
कुबेरनाथ राय ने उन्नीस सौ बयासी में। अभी एक ललित निबंध है, ठीक, हालांकि वो केवल ललित निबंध नहीं है, आप कुबेरनाथ राय को पढ़ेंगे तो आप पाएंगे कि वे सुनीत कुमार चटर्जी, बी एस गुहा, इन सबको बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं, रामायण महाभारत के बहुत अच्छे विद्वान हैं वो। इस सब के बावजूद वो एक चंदर नाम के निषाद से बात कर रहे हैं और उसके बारे में वो लिख रहे हैं। हम्म, ये बात आई गई हो गई। अब जब मंडल आंदोलन आया तो सब लोगों ने कहना शुरू किया, कुछ ने कहना शुरू किया कि हमें तो बाहर कर दिया, हमें बाहर कर दिया, हमें बाहर। तो किसको कैसे कैसे बाहर किया गया, तो उसमें जो आठ दस से ज्यादा, लगभग एक दर्जन से ज़्यादा जातियां जो नदियों के किनारे रहती हैं और जो अपने को इस समय निषाद कहती हैं, पहले वो अलग अलग जातियों से अपने आप को संबोधित किया जाना पसंद करती थी, निषाद, बिंद, चाई, केवट, मल्लाह, बाथम, तुया। अब चूंकि नई किस्म की राजनीति आई, उसमें संख्या ज्यादा महत्वपूर्ण हो गई, तो जब संख्या ज्यादा महत्वपूर्ण हो गई तो छोटी छोटी पहचानों को एक बड़ी पहचान में लोग फिक्स करना चाहते हैं और एक बड़ी पहचान का निर्माण करना चाहते हैं। तो ऐसे ही जब निषादों ने अपनी बड़ी पहचान का निर्माण करना चाहा तो इस सब के साथ साथ उन्होंने बार बार इस एक पैराग्राफ को कोट किया कि इस धरती के आज मालिक निषाद ही थे। ऐसा इसलिए उन्होंने कोट किया कि जिससे वो बता सके कि हम यहाँ बहुत समय से रह रहे हैं और हमने इस देश की सभ्यता संस्कृति को बनाया है, आगे बढ़ाया और हमें बार बार बाहर किया गया है, हमारे लोगों को दिक्कत में डाला गया है। फूलन देवी के बारे में बार बार बात करते रहते हैं। एक बार मैं गया वहाँ चंदौली में, तो उसमें एक नौजवान ने कहा कि हमने उनसे पूछा कि फूलन देवी आपके लिए क्या महत्व रखती है, तो उन्होंने बहुत ही तकनीकी जवाब दिया। उन्होंने कहा इतना महत्व रखती हैं कि आप मुझसे मिलने आए हैं, अगर वो ना होती तो आप मुझसे मिलने क्यों आते भला यहाँ। और उन्होंने हमें ताकत दी है, उन्होंने हमें आत्मसम्मान दिया है, तो हमारे लिए इंदिरा गांधी हैं और एक ऐसा कुछ नाम उन्होंने कहा। तो इस सबको वो बार बार लाते हैं। तो उसमें पेशा, जात और जो शास्त्र है, जो उपनिवेश के अनुभव है, इस समय की जो राजनीति चल रही है और अलग अलग समूहों की जो मुख्य धारा के समूहों से जो किनारा कशी हो रही, इस सब के बारे में वो बात करते हैं, बताते हैं। तो मुझे लगता था यही छितरी बितरी बातें मैंने कहनी चाहिए थी। धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया रमाशंकर। आप सबसे पहला धन्यवाद तो इसलिए कि आपने समय सीमा में आ, बोला। और मैं चूंकि अध्यक्षीय भूमिका में हूं तो उसका सदुपयोग या दुरुपयोग भी करूंगा और कुछ लंबी टिप्पणी या टिप्पणी नुमा सवाल भी पूछूंगा। आ, फिर उसके बाद यहाँ बैठे हुए हॉल के में बैठे हुए श्रोताओं की बारी आएगी और फिर उसके बाद ऑनलाइन जूम पर अगर कुछ सवाल होंगे तो। आ, तो एक अनाउंसमेंट कि जो लोग जूम पर हैं वो क्यू एंड ए में अपने सवाल लिख सकते हैं और फिर उनके सवाल स्पीकर को दिए जाएंगे। चूंकि आपने यह टॉक या व्याख्यान सीधे सीधे पुस्तक पर दी है और मैंने पुस्तक पढ़ ली है, तो इसलिए मैं सवाल या कमेंट देना चाह रहा हूँ। शायद पाँच मिनट या तीन चार मिनट लग जाए, उससे ज़्यादा नहीं लगेंगे। दो बातें, एक तो ये कि वंस अगेन एक बार फिर से धन्यवाद। पहली बात जो इस किताब की सबसे अच्छी है वो है इसकी भाषा। तो भाषागत शुद्धता और सरलता के लिए साधुवाद सबसे पहले। उसके बाद मूल चीज पर आते हैं। तो जाहिर है यह व्याख्यान में भी स्पष्ट है कि यह किताब समुदाय जाति, समुदाय या जाति, राज्य सत्ता और प्राकृतिक संसाधनों के आ, आ, परस्पर रिश्ते को लेकर या उसको केंद्र में रखकर एक दीर्घकालीन इतिहास और शायद दीर्घसूत्री इतिहास भी लिखने की कोशिश है। और मेरी निगाह में यह काफी हद तक इनफैक्ट बहुत ही सफल कोशिश है। चूंकि यह किताब इतनी अच्छी है और इस कारण से ही मेरे हिसाब से अपेक्षाएं भी ज्यादा यह जगाती हैं। चूंकि अपेक्षाएं यह ज्यादा जगाती है इसीलिए यह आलोचना है। और आलोचना का यह कतई मतलब नहीं कि यह किताब जो है वह अच्छी नहीं है, इनफैक्ट अच्छी है और बहुत अच्छी है, इसीलिए यह आलोचना मेरे हिसाब से जायज है। हालांकि यह मेरे निजी विचार हैं, इससे असहमत हुआ जा सकता है। सबसे पहली बात, तीन चार बिंदु हैं जिस पर मैं फोकस करूंगा कि संरचनागत दृष्टि से स्ट्रक्चरली जो है वो काफी कुछ परंपरागत जाति इतिहास की तरह यह किताब आ, सामने आती है। आ, दूसरी बात आ, जो आ, और यह मैं इसलिए कह रहा हूं कि जैसे पहले दो अध्याय जो हैं वो काफी कुछ इसी तरह के हैं, खासकर ये दूसरा अध्याय जो जाति व्यवस्था की समझ और आरंभिक भारत में शूद्रों की स्थिति वाला अध्याय, जो मूलतः एक बार फिर से यह बताता है कि शूद्र किस तरह सताए गए, उनका बहिष्करण कैसे हुआ, ब्राह्मणवाद कितना खराब है, वगैरह वगैरह। राजनीतिक सुचिता या पॉलिटिकल करेक्टनेस का मेरे हिसाब से यह अतिरेकी दबाव है जिसके कारण से ऐसा हो रहा है। क्योंकि इस तरह की बातें हम दो चार पैराग्राफ में भी कह के सीधे मुद्दे पर आ सकते थे। तो ये बात। इस दीर्घसूत्री या और दीर्घकालीन इतिहास में हालांकि मुझे लगता है कि इतना यह समृद्ध होने के बावजूद कुछ चीजें छूट सी जाती हैं, जैसे सल्तनत और मुगलकालीन समाज के समय राज्य सत्ता तथा उसका नदी या प्राकृतिक संसाधनों को लेकर समुदाय और राज्य के बीच के रिश्ते की पड़ताल जो है वो थोड़ी गौण या छीन सी है। जाहिर है एक ही किताब में बहुत कुछ नहीं कहा जा सकता, आ, आ, लेकिन कुछ सहारे लिए जा सकते थे आ, जो कि कुछ काम हुए हैं, आ, जैसे सुमित गुहा वगैरह ने जो सेंट्रल इंडिया में मिडिवल टाइम्स को लेकर के जो कुछ दिखाया है वगैरह, या चेतन सिंह ने मुगल स्टेट और फॉरेस्ट्री को लेकर के जो किया है। एक और बात ये कि जाति या समुदाय, राज्य सत्ता और संसाधनों के परस्पर रिश्ते को केंद्र में रखकर रचे गए इस इतिहास में राजनीति कुछ अधिक हावी है, या ऐसा एहसास होता है कि पर्यावरणीय इतिहास में पर्यावरण गौण है, राजनीतिक दावेदारी, सबलीकरण और समकालीन चुनावी राजनीति की समझ बाकी चीजों पर हावी हो गई। और एक स्टैंडर्ड क्रिटिसिज्म है जो जिसका कि जवाब भी आपके पास आसान होगा, तो वो भी ले लीजिए। वो ये कि आखिरकार पर्यावरण से संबंधित इतिहास पछतावे की कहानी होकर क्यों रह जाती है, आ, कि आधुनिकता के आने के बाद सारी गड़बड़ी या ज्यादा गड़बड़ियां फैल गई, नदी प्रदूषित हो गए, मछुआरे और दरकिनार हो गए वगैरह। नए संकटों और परिवर्तनों के आलोक में किस प्रकार कौमें या समुदाय अपने जीविका और स्रोतों को डाइवर्सिफाई करते हैं या नहीं कर पाते हैं, या जो जद्दोजहद है, इस पर थोड़ा आप प्रकाश डाल सकते हैं और अगर चाहें तो अभी डाल भी सकते हैं संक्षेप में ही। आ, और चूंकि मैं इतिहासकार भी हूं तो थोड़ा स्रोत को लेकर के भी <laughs> कुछ बोल ही दूं, वो ये कि <laughs> शास्त्र और अभिलेखागार तो ठीक है, आपने बहुत ही समालोचनात्मक दृष्टि के साथ क्रिटिकली समझा है और बताया है। समकालीन काल में सिर्फ इथनोग्राफी है, और चूंकि आप समर्थ हैं और साहित्य भी एक तरह का स्रोत है और उससे आप बहुत ही अच्छी तरह वाकिफ हैं, तो उसको दरकिनार करने का, जैसे अब मायानंद मिश्र ने जो उपन्यास लिखा है कोसी के इलाके में, सोने की नैया या इस तरह के, जाहिर सी बात है आप मुझसे ज्यादा जानते हैं इस बारे में, तो उसको किनारे करने का की क्या वजह हो सकती है?
सोने की नैया।
आ, बस और एक और बहुत ही छोटा सा रिटोरिकल सवाल हम अगर कर दें कि आपके इस अध्ययन में नदी के किनारे मछुआरे या जो नदी पुत्र हैं, नदी पुत्र बहुत ही अच्छा टाइटल है, लेकिन वो एक लिमिटिंग टाइटल भी है इन अ सेंस कि ये जो मल्लाह समुदाय है, निषाद समुदाय है, वो और भी वाटर बॉडीज के साथ रहते हैं ना, तो उस पर फोकस नहीं रखने का क्या कारण है? धन्यवाद। अगर आप चाहें तो अभी इस पर अपनी टिप्पणी करें या फिर हाउस को खोल देंगे।
पहले कर दें तो इससे और सवाल बन जाएंगे। पहला तो ये कि आ, कोई बात शुरू करने के लिए जरूरी है कि आपको शुरू से ही चलना पड़ेगा, छोड़ के नहीं भाग सकते। तो इसलिए चैप्टर दो जरूरी ही था। और जो शूद्रों के बारे में जो इतिहास लिखा गया है उसमें जो दिक्कत है वह दिक्कत यह है कि वह यह नहीं बताता कि कर क्या रहे थे, जीविका कैसे चल रही थी। तो उसको एक ये मैंने, और ये जो आदरणीय रामशरण शर्मा की किताब है शूद्रों का प्राचीन इतिहास, उसको मैंने जितनी बार पढ़ा उसमें हमेशा नई बात मिली, लेकिन एक बात ये मुझे नहीं मिल पा रही थी कि जीवन चल कैसे रहा था, और उसी से इसकी पूरी बात आगे बढ़ी है, उनके खंडन में नहीं उसके विस्तार में है। तो इसलिए यह जरूरी था कि उस चैप्टर को लिखा जाए, उन बातों को ना दोहराया जाए जो रामशरण शर्मा, विवेकानंद झा ने लिख दी थी, बल्कि यह बताया जाए कि देखिए फला कास्ट किस तरीके से काम कर रही थी और किसी मटेरियल को लेकर उनका ट्रीटमेंट क्या था, मसलन चमड़ा, बांस या नदी या एक्स वाई। तो इससे मामला समझ में आता है। और यह आ, जो इस समय जिस जो शुरू शुरू में जिस कालखंड को किताब डील कर रही है वहां पर निषाद शूद्र हैं, ओबीसी नहीं है।
विवेकानंद झा का एक पेपर ही है, आप आ, क्या है, from tribe to untouchable the case of Nishad, कि वो ट्राइब हैं और कैसे अनटचेबल बन गए। तो जब तक आप ये नहीं बताएंगे कि कहानी क्या है अनटचेबिलिटी की, और घनश्याम शाह ने तो बताया है कि सैकड़ों किस्म की अनटचेबिलिटी है, अगर कोई प्राचीन इतिहास पढ़े तो हजारों किस्म की अनटचेबिलिटी पाएगा। तो ये अनटचेबिलिटी की जो अलग अलग वो हैं प्रकार हैं, उसको समझने के लिए इसलिए मैंने लिखा था, इसीलिए कि जात जब किसी को अस्पृश्य कहा जाए तो कहाँ से। और उसी में एक बात यह भी आई थी कि जो इस समय अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी के भारतीय इतिहास से डील कर रहे हैं, वो इस बात को लेकर बहुत परेशान है कि भाई ये क्या भारत के लिए मनुस्मृति कोई दैवीय किताब थी जिसको जिससे भारतीय समाज चलता था। तो इतिहासकारों ने कहा नहीं नहीं साहब, ऐसी बात नहीं है, इसको तो अंग्रेजों ने एक सिंगुलर टेक्स्ट के रूप में ढाल दिया, दूसरे टेक्स्ट क्या कहानी कह रहे थे, तो उस कहानी को जानने के लिए ये जरूरी था। हाँ, उसको कम किया जा सकता था। सल्तनतकालीन और मुगल कालीन का जो अंग्रेजी में उपलब्ध साहित्य है, यानी फारसी जो अंग्रेजी में अनुवाद की गई है और जो मुख्य धारा के टेक्स्ट हैं, बहुत मैं किसी आर्काइव वगैरह में उसके लिए नहीं गया, उसमें निषादों के बारे में बहुत कम सामग्री मिलती है और जो अंग्रेजी में अनुवाद है निषाद नहीं, बोट मैं लिख दिए हैं। अब इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि तीन साल इंतजार कीजिए, मैं फारसी सीख लूँ तो पता लगे कि मल्लाह लिखे हैं, निषाद लिखे हैं कि नाविक लिखे हैं। तो और मैं फारसी जानता नहीं, और बिना फारसी जाने मामला गड्ढमंड हो जाएगा। तो हाँ, ये है कि उस दौर में जो आ, दूसरी भाषाओं का साहित्य, विशेषकर हिंदी भाषा का जो साहित्य है, अवधी और ब्रज का जो साहित्य है, उसमें उसकी मदद ली गई है सूरदास और आ, सूरदास, तुलसीदास और कई भक्त कवियों के इसमें उदाहरण दिए गए हैं। तो पूरी तरीके से मामला गोल नहीं है। और यहीं पर आपके उस सवाल का भी जवाब है कि इसमें साहित्य की मदद ली जानी चाहिए। तो साहित्य की तो भरपूर मदद ली गई। कुछ लोगों ने कहा कि यार ये तो नागार्जुन और इनको क्या नाम है, ज्ञानेंद्र पति वगैरह को क्यों ला रहे हो, ये तो कहाँ से हिस्ट्री आए। अभी अगले वाले वक्ता हितेन पटेल आएंगे, वो कहेंगे कि ये जो है लिटरेचर ही इतिहास है। हाँ, तो उसमें मतलब भर का है मामला। फिर सुमित गुहा वाला काम मैंने देखा है, सुमित गुहा का इसमें थोड़ा उल्लेख किया है, उससे मैं मेरा काम ठीक से जुड़ नहीं पा रहा था, क्योंकि उसका जो टेरेन है वह दूसरा है, वह वनों से संबंधित मामला है। और जिस तरीके से वनवासी वनों पे अपना दावा पेश करते हैं, उसी तरीके से पर्वतवासी पर्वतों पर अपना दावा नहीं पेश करते, उसी तरीके से निषाद नदियों पे अपना दावा नहीं पेश करते। तो अलग अलग टेरेन और अलग अलग समुदायों की कहानी दूसरे में दूसरे चीजों को समझने में मदद तो कर सकती है, लेकिन उसको वहां पर ओवरलैप या नहीं किया जा सकता, क्या कहते हैं, चढ़ावा नहीं चढ़ाया जाता। फिर हाँ, ये बात मैं आपसे इस पर मैं इसको स्वीकार करता हूँ कि राजनीति कुछ ज्यादा हावी रही है। शुरुआत में इस, इस किताब की योजना में ऐसा कुछ नहीं था, राजनीति ज्यादा हावी रही है और मैं इसको और ज्यादा राजनीतिक किताब बनाना चाहता था, लेकिन आ, संसाधनों की कमी और समय की कमी के कारण नहीं बनता। इसको मैं आगे और ज्यादा राजनीतिक किताब बनाऊंगा। हम्म, फिर उसके बाद पछतावे की कहानी, ये तो है। अब इसको इसमें एक जगह आ, उनको मैंने कोट किया है रघुवीर सिंह को। उसमें रघुवीर सिंह ने कहा है बनारस के गांव के बारे में, ताजपुर नामक गांव, रघुवीर सिंह बहुत लेजेंडरी फोटोग्राफर थे, तो उसमें उन्होंने कहा कि ताजपुर नामक एक गांव है और जहां मछुआरों का भूतपूर्व गांव है, मतलब मछुआरे तो हैं लेकिन गांव भूतपूर्व हो गया, कारण क्योंकि मछुआरों का गांव था, मछुआरे वहां रहने गए, कोई पान की ढाबली चलाता है, कोई आ, उसमें काम करता है घर बनाने में। और आगे कई जगह इस बारे में बात की गई है कि इनके पेशे जो हैं बदल रहे हैं और खुद जो निषाद युवक हैं वो यह काम नहीं करना चाहते। कई बार ऐसा होता है कि जब आप इस पे काम करना शुरू करते हैं तो ऐसा लगता है कभी-कभी कि आप किसी पुरानी व्यवस्था की खोज में हैं और आप उसको ग्लोरीफाई करते हैं। इस बात से मैंने पूरा बचने की कोशिश की है कि इसको ग्लोरीफाई ना किया जाए कि नाव चलाना कोई बहुत बड़ा शानदार पेशा। इस किताब में यही बताने का प्रयास किया है कि नाव चलाना एक पेशा हुआ करता था जो खत्म हुआ। दूसरी बात, कुछ दिया नहीं गया। आपके खुद यहीं के वो जो थे नागराज साहब, बी आर नागराज, उनकी बातों को यहाँ इस किताब में दो बार उद्धृत किया गया जो उन्होंने टेक्नोसाइड वाला विचार दिया था कि आधुनिकता ने बहुत सारे समुदायों से जितना छीन लिया दिया कुछ नहीं है, उनका लगभग कत्ल कर दिया, उनके पास कुछ नहीं है। अब आप किसी निषाद की नाव चलाने को बिल्कुल बेकार कर दे रहे हैं, शिक्षा उसको ऐसी दे रहे हैं कि वो गार्ड की भी नौकरी नहीं पा रहा है, तो आप शिक्षा तो दे रहे हैं, गार्ड की भी नौकरी नहीं पा रहा और ना उसकी चली गई, नदी में मछली थी उसको नदी आपने गंदा कर दिया, तो जो उसका था उसको छीन लिया और दिया नहीं कुछ। तो ये दिक्कतें उसमें आ रही हैं, हर जगह लगभग आ रही हैं। अब उसको लोग कैसे समझते हैं ये समझ और बहुत सारी चीजों पर निर्भर करेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया। अब house is open for questions. अब पूरा सभागार खुला हुआ है सवालों के लिए, जितने सवाल चाहें आप दाग सकते हैं।
रमाशंकर जी बहुत शुक्रिया। पहले भी आपको सुने हैं, थोड़ी है इन दोनों में खाई जैसी चीज है।
निषाद समाज को चाहे किसी भी समाज को ये दिखाना कि वो अठारह सौ सत्तावन में था, यानी कि भारत के स्वतंत्रता संग्राम में उसका भी योग था, ये पेट के थ्रू ही आया होगा ना कि खाना फ्री है, या जो आप यूज कर रहे थे कि वो भी टैक्स पेयर थे, तो ये तो एक पूरी राजनीति है अपना क्लेम बनाने के लिए कि हम भी टैक्स पेयर हैं, बल्कि इसके ऊपर राजनीति चलती टैक्स पेयर है कौन नहीं है। तो इन दो को आप साथ साथ लगभग दोनों तरह से बोल रहे हैं, जिस समझने में मुश्किल आ रही है कि आप क्या आ रहे हैं।
कि एक बात तो ये खाई जैसी चीज जो मैं कह रहा था, वह एक ना तो कोई अविश्वास है ना खाई है। मैं कह रहा हूँ ये समझ का मामला है कि हम ऊपर से जब चीजों को देख रहे हैं तो वो कैसे दिख रही हैं और वही चीजें खुद को कैसे अपने आप को देख रही हैं। तो और जो अठारह सौ सत्तावन की बात थी वह यह थी कि ये मैं नहीं कह रहा, वो सब लोग इसको क्लेम कर रहे हैं कि हम उसमें थे। कारण क्या हुआ है कि जो इस समय भारत के परिधीय तबके हैं वो कोई अछूते तबके नहीं रह गए हैं कि वहाँ पढ़े लिखे लोग नहीं गए हैं, वहाँ एक्टिविस्ट नहीं गए हैं, वहाँ अंबेडकर, नेहरू, गांधी, भगत सिंह, मौलाना आजाद, जिस भी बड़े आदमी का नाम ले उनका संदेश नहीं पहुंचा। वह अलग अलग खित्तों में अलग अलग तरीके से पहुंचा है। तो इधर बीसवीं शताब्दी में भारत के जो परिधीय तबके हैं उनकी एक अनौपचारिक किस्म की शिक्षा ये जो एक्टिविस्ट हैं, राजनेता हैं, इनके द्वारा की गई है। इससे वह शिक्षित हुए हैं और वो इतिहास में थोड़ा ऐसे पर्दा हटा के झांकना चाहते हैं कि वहाँ है क्या मामला, और उससे अपनी समझ बनाने का प्रयास कर रहे हैं। तो एक उस उन पर एक रिसर्चर के रूप में मैं यही देखने की कोशिश कर रहा था कि वो देख क्या रहे हैं और क्या कह रहे हैं। ये ये मेरा था। हाँ, अब चूंकि लिखने और बोलने में जमीन आसमान का अंतर होता है और सारी बातें शायद मैं ना साफ कर पाया हूँ, वो क्राफ्ट की दिक्कत हो सकती है, तो ये है।
अगर आपको परेशानी ना हो तो हम दो तीन सवाल एक साथ लें फिर उसके बाद।
मैं पूछ
प्रवीण।
हेलो, हाँ, बहुत शुक्रिया आपका। मैंने किताब नहीं पढ़ी आपकी, तो हो सकता है कि वो किताब में हो और मैंने नहीं पढ़ा हो। वही बात मैं कहूँगा जो दीपू भी कह रहे थे, वहीं से शुरू करूंगा। जो क्लेम मेकिंग का जो इतिहास है ना, उसका अलग अलग जातियों में, अलग अलग समुदायों में अलग अलग समय रहा है। तो सवाल मेरा ये है कि इसके क्लेम मेकिंग के तह में क्या होगा, ये तय किसने किया कि अठारह में हिस्सेदारी से एक क्लेम बनेगा। मैं ये सवाल इसलिए भी पूछ रहा हूँ कि जैसे कि पंजाब में आप देखेंगे 1942 तक आते आते जो वहाँ की जो डोमिनेंट कास्ट थी जाट, वो बहुत सारे आपको उदाहरण मिल जाएंगे कि वो इस बात से छिपाते थे कि उनके घर के लोग या रिश्तेदार लोग सुभाष चंद्र बोस की आईएनए में हैं और या फिर उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में किसी तरीके से हिस्सा लिया है। तो ये एक उन्नीस के बाद का क्लेम मेकिंग है या उसी दौरान करता के, तय कैसे होता है ये, मतलब ये सवाल मेरे लिए भी है, तो मुझे लगा आपने कहीं लिखा। और दूसरा एक छोटा सा सवाल है कि जब आपने पर्सनालिटी और कम्युनिटी के बीच का एक रिश्ता, जैसे आपने बताया कि वो फूलन देवी को इंदिरा गांधी मानते हैं, सो इंदिरा गांधी एक एपिटोम बनी बहुत सारे समुदाय में बहुत बड़े नेताओं के लिए, जैसे चौधरी चरण सिंह को भी लोग जाट समुदाय में लोग कहते थे कि महाराज चौधरी भी इंदिरा गांधी हो रहा है। सो इन मतलब ये उसका रिश्ता मतलब कहाँ पे उसको फिट किया जाए इस तरह, या वो एक आ, मामूली भाषा में मतलब एक उसमें ढर्रे में कह दी गई भाषा होती है, या इनके तह में भी कुछ होता है, क्योंकि इंदिरा गांधी अपने आप में एक कॉम्प्लेक्स, कोई भी नेता एक कॉम्प्लेक्स कैरेक्टर होता है, तो उस उसमें।
ये जो क्लेम में
सर, मैं शार्दुल विक्रम सिंह। मेरे चार सवाल हैं। मैंने एक माफी मांग लूंगा, मैं पुस्तक मैंने आपकी किताब अभी पढ़ी नहीं है, ठीक, आ, लेकिन फिर भी पूछता हूँ, क्या जो बिखरी हुई आबादी है निषादों की नदियों के किनारे प्रत्येक जिलों में, फ्रॉम सहारनपुर से लेकर बलिया तक यूपी में, और बिहार में कुर्सेला तक जहाँ कोसी गंगा से संगम करती हैं, तो क्या वो भी उनके डेवलपमेंट में एक इम्पैक्ट है, उनका स्कैटर्ड पॉपुलेशन? दूसरा क्वेश्चन ये है कि यूपी में तो तटबंध नहीं बने हैं उतने ज्यादा जितना बिहार में बने हैं, खासकर गंडक में और कोसी नदियों पे, तो वो उनकी आय के स्रोतों पे कैसा प्रभाव डाले हैं, क्योंकि तटबंधों का क्या प्रभाव है मैंने डॉक्टर दिनेश मिश्रा के बहुत से व्याख्यानों में मैंने सुन, समझ रखा है, सुन रखा है। दूसरा है, तीसरा क्वेश्चन है कि ये निषाद समुदाय जो है उसका जो आंदोलन है उन्हें अनुसूचित जाति में शामिल करने का, जिसके लिए जनवरी में उनके एक नेता ने रैली भी की थी लखनऊ में, तो वो ज, जाटों के तुलना में इतना ज्यादा वो आ, क्या कहते हैं पेस क्यों नहीं ले पा रहा, जहां पे उनकी संख्या, जिस प्रदेश में उनकी संख्या ज्यादा है। और चौथा क्वेश्चन, आखिरी सवाल, कि जैसे जाटों, जो मेरा गांव गोमती नदी के किनारे है, वहां पे 200-250 घर हैं निषाद समुदाय के, तो आम उच्च वर्गों में क्या है कि जाटों के घर का लोग खाना नहीं खाते हैं, लेकिन निषादों के वहाँ तेरही में, मुंडन में या शादियों में भी खाना खाते हैं। वो उनके घर से कुछ बना हुआ आया तो वो भी स्वीकार कर लेते हैं, खासकर राजपूत और ब्राह्मण जातियां। तो ये उन दोनों, इन दोनों समुदायों में अंत विभेद कैसे किया जाए कि और वो अपने आप के अपनी जो उनकी मांग अनुसूचित जाति में शामिल होने की, उसको वो कैसे व्यक्त कर रहे हैं कंटेम्प्रेरी पॉलिटिक्स में। शुक्रिया।
और कोई सवाल? चलिए अभी नहीं। आप
तो जो अठारह सत्तावन में वो शामिल थे, यह वह कैसे निर्धारित करते हैं, ये सवाल था, और वो ऐसा क्यों कहते हैं? तो कारण यह है कि इतिहास जो है इज्जत अफजाई का एक जरिया बन गया है, और जो लोग नहीं भी शामिल रहे हैं वह भी इतिहास खोज खोज के बता रहे हैं कि हम वहाँ थे, we were there. तो ऐसे समुदाय जो बहुत ज्यादा भुरभुरी जमीन पे खड़े हैं, बहुत ही ठीक ठाक मामला जिनका नहीं है, इतिहास उन्हें इज्जत अफजाई करता है, इज्जत बख्शता है। इसीलिए और अठारह सौ सत्तावन के भारत का कोई भी इतिहासकार इस बात से इनकार नहीं कर सकता कि अठारह सौ सत्तावन भारत के लोगों की मनस चेतना के निर्माण में एक अस्थायी भूमिका अदा करता है। परिवार में एक ना एक आदमी जरूर होगा जो इससे अपने आप को जोड़ने का प्रयास करता है, अगर परिवार में नहीं तो गांव में। तो वह एक बड़ा मुकाम है अठारह सौ सत्तावन, इसलिए लोग उससे जोड़ने का प्रयास करते हैं। और यह बाद में शुरू हुआ कब, जैसा जो आप जाटों वाला मामला बता रहे थे कि वे छुपाते थे, उस समय उनको डर लगता रहा होगा कि कहीं उनके पास पुलिस ना पहुंच जाए, लेकिन जब देश आजाद हुआ तो वहाँ एक एक घटना को इज्जत बख्शी गई, सम्मान बख्शा गया। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी की अवधारणा पेश आई, फर्जी सर्टिफिकेट स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के लोगों ने लगाया। क्यों लगाया? उससे दो चीज, एक तो इज्जत मिलती थी, दूसरी नौकरी मिलती थी। इन लोगों को, बहुत सारे लोगों को इतिहास नौकरी नहीं देगा, इज्जत देता है, तो इसलिए लोग वहां पर जाना चाहते हैं और कहते हैं कि we were there. यही बात घुमंतु समुदायों के साथ है, वो थोड़ा अपने आप को और पीछे खींच ले जाते हैं। और ये भातु समुदाय एक है, वो मुरादाबाद में और कानपुर में अस्थायी बस्तियों में सरकार द्वारा बनाई गई जो सेटलमेंट कॉलोनी थी नाइनटीन ट्वेंटीज में, वहां बसे हुए हैं। वह कहते हैं कि हम जो है महाराणा प्रताप की सेना जब बादशाह अकबर से हार गई तो हम लोग लड़, हमारे पुरखे वहां लड़ रहे थे, तो हम भागे जंगल जंगल पर्वत पर्वत भागे और हम यहाँ आकर बस गए और हम साहब राणा प्रताप के वंशज हैं। ये अधिकांश घुमंतु जातियां कह रही हैं। अब उनको इसे किसने सिखाया होगा, ये सोचने की बात है। तो इस, ये सारी चीजें वहीं से आई कि हमें इज्जत इससे मिलती है, इसलिए वो ऐसा कहते हैं। बहुत सारे लोग इसीलिए इतिहास के उसमें झरोखे में जाना चाहते हैं। टैक्स पेयर वाला जो मामला है वह केवल इसीलिए नहीं क्लेम से, वो एक हिस्टोरिकल एविडेंस के रूप में भी मैं रख रहा हूँ। और इस किताब को आप पढ़ेंगे तो आप देखेंगे पूरा उस पर एक पूरी की पूरी वो है कि वो कब तक टैक्स दे रहे हैं, 1820 तक अच्छा टैक्स दे रहे हैं, जबकि 1820 के बाद गंगा में स्टीमर जब आना शुरू होते हैं, ठीक, तो उनकी बातें, उनका जो है व्यापार वाणिज्य एकाएक वो हो जाता है, डिसरप्ट हो जाता है, भंग हो जाता है। छोटी लंबी दूरी की पहले जाया करते थे कि इलाहाबाद से बनारस जा रहे हैं या बनारस से मिर्जापुर जा रहे हैं, बनारस से पश्चिम वहाँ बंगाल जा रहे हैं, आसाम जा रहे हैं, तो अब वो छोटे छोटे उसमें जा रहे हैं। और जबकि ये जो है स्टीमर लंबी दूरी तय कर रहे हैं, पुल बन रहे हैं, नदी इस तरफ से भी और दोनों तरफ से पार की जा रही है, तो धीरे धीरे उनका मतलब टैक्स पे करने की दशा से एक सामान्य रोजी रोटी चलाने की दशा में आना था। लेकिन तब भी वह इतना था कि उनकी नावों पर टैक्स लगाया जा सके। जो 1800 शायद मैं भूल रहा हूँ, सन भूल रहा हूँ, अठारह सौ अठहत्तर या इसके बाद इंडियन फेरीज एक्ट ला, लाया गया, तो उसमें इस बारे में ध्यान रखा गया कि निषादों को स्टेट के कंट्रोल में रखा जाए, लेकिन जो है टैक्स में कमी ना आने पाए। लेकिन टैक्स में कमी आनी ही आनी थी, क्योंकि पुल बन रहे थे, रेलवे बन रहे थे, बहुत सारी चीजें हो रही थी, तो ये बात होना ही होना था। फिर जो शार्दुल कह रहे हैं बिखरी हुई आबादी, हाँ निश्चित ही बिखरी हुई आबादी है, और आबादी के बिखरे होने से ही कोई समुदाय बिखर नहीं जाता, बल्कि कुछ सांस्कृतिक धागे होते हैं, तंत्र होते हैं, कल्चरल थ्रेड होते हैं, वह किसी भी समुदाय को आपस में जोड़ते हैं। मसलन कि भारत में बहुत छोटी सी जनसंख्या सिंधियों की है, लेकिन वह आपस में जुड़े हुए महसूस करते हैं। वह कौन सा कौन सी चीज है जो उनको जोड़ती है? यहूदियों को कौन सी चीज जोड़ती है? बहुत छोटे से छोटा जो समुदाय होता है उनको कौन सी चीज जोड़ती है? तो सांस्कृतिक ताने बाने उनको जोड़ते हैं। निषादों के मामले में यह है कि जो उनका इतिहास है, नदी है और ये सारी चीजें उनको जोड़ती हैं। फिर जो अनुसूचित जात में शामिल करने वाला मामला, ये दो बातें हो रही इस समय। एक बात तो 2012 से ही हो रही है, सॉरी 2007 से ही हो रही है कि इसमें 12 के करीब जातियां ये कह रही हैं कि हमें अनुसूचित जात में शामिल कर दिया जाए। अनुसूचित जात में शामिल करने के लिए तकनीकी रूप से आपको 1931 की जनगणना में अछूत होना जरूरी है। अब 1931 की जनगणना में अछूत होंगे तब तो ना, और ये अछूत किसने आपको घोषित किया? वो वही पूरा तब आता है कि जनगणना का जो सिद्धांत है, पावर है, कॉलोनियल सारी चीजें हैं, जनगणना कमिश्नर है, ये सारी चीजें और सामान्य सूचनाएं समझ में पुनरुत्पादित की जा रही हैं और लिखी जा रही हैं कि फला फला समुदाय जो है अस्पृश्य हैं। तो चूंकि निषाद उस समय अस्पृश्य नहीं है, इसलिए ये कहा जा रहा है कि हम जो इनको उसमें नहीं किया जा सकता है अनुसूचित जातियों में। और उसमें केवल एक कास्ट आती है मझवार, जो कहते हैं कि हम अस्पृश्य हैं इस, और हम अस्पृश्य हैं, मझवार कहती है हम अस्पृश्य हैं। मझवार चूंकि निषादों की एक सब कैटेगरी है, इसलिए सारे निषादों को अनुसूचित जातियों में शामिल किया जाए। इसके बारे में वहां से फाइल यहाँ आई, यहाँ से वहां गई। कई बार उत्तर प्रदेश सरकार ने बारह जातियों को अनुसूचित जाति में घोषित किया, उस अधिसूचना को रद्द कर दिया गया। अब अब ये कह रहे हैं कि नहीं, इससे मामला बनेगा नहीं, हमें अलग कैटेगरी दीजिए। कैटेगरी देने की ताकत केवल केवल भारत के राष्ट्रपति के पास है, यानी संसद के पास है। संसद आज मतलब किसी श्रोत्रिय ब्राह्मण को कह दिए एक कानून लाकर कि ये आज से निश्चित मात्रा में आरक्षण के हकदार होंगे। जैसे ईडब्ल्यूएस के मामले में हो, तुरंत तुरंत ईडब्ल्यूएस को मान लिया गया ये लोग पिछड़े लोग हैं, इनको सरकारी सहायता की जरूरत है और कानून ले आई। इसी तरीके से वो कह रहे हैं कि जैसे ईडब्ल्यूएस की तरीके से कानून लाया गया था, ऐसे हमारे लिए कानून लाइए और हमें उसमें शामिल कीजिए। जिस रैली की बात आप कर रहे हैं उस रैली में मैं गया था, माननीय अमित शाह जी उसमें गए थे और उन्होंने सब कहा सब कहा, लेकिन आरक्षण की बात नहीं की। और उसके बाद में निषादों ने उनको खूब भला बुरा उसी रैली में कहा। उसके बाद में और एक समय ऐसा आया कि लगा कि संजय निषाद जो है निषाद पार्टी को लेकर इससे अलग हो जाएं। बाद में उनका पैचअप हुआ और अच्छा रहा कि उनको आ, कुछ सीटें मिली भी। अब किसी भी, ना केवल भारतीय जनता पार्टी के लिए बल्कि कांग्रेस के लिए भी या कोई भी पार्टी जो रूल करेगी दिल्ली पे, उसके लिए बहुत बड़ी दिक्कत होने जा रही कि जब निषाद उनसे आरक्षण मांगेंगे, आरक्षण की एक कैटेगरी मांगेंगे, ये उनको देंगे नहीं तो वो उनको वोट नहीं देंगे, और ये दे देंगे तो क्या केवल इस भारत में निषाद ही रहते हैं, दूसरे दूसरे समुदाय मांगने लगेंगे। बचा है केवल चालीस परसेंट, साठ परसेंट तो हो ही गया है, तो चालीस परसेंट में किसको किसको देंगे? तो ये बहुत ही मामला इधर उधर का है और कुछ और सरकारें करें, रोजगार रोजगार बढ़ाएं तो उसमें मामला बनेगा। बाकी यह समस्या निषादों के लिए भी या अन्य समुदायों के लिए भी दिक्कत तलब है और आने वाली सरकारों के लिए भी दिक्कत तलब है। किसी के लिए बहुत केक वॉकिंग जैसा मामला नहीं रह गया है। और हो गया। अच्छा हाँ, अनटचेबल वाला बात, तो वो गांव में अब उतना नहीं रह गया है। निषाद एक लंबे समय से लोगों से उनका रिश्ता नाता रहा है, लोगों को नाव से, उनकी नाव से जाते थे, पार करते थे, और केवट या कई ऐसी बस्तियां जो उनसे सीधे इंगेज हैं। उत्तर प्रदेश की कहानी अलग हो सकती है, अब बंगाल की कहानी निषादों की अलग है, पश्चिम बंगाल में सॉरी आसाम की कहानी अलग है। तो एक ही जो निषाद है वह हम उसको एक कैटेगरी के रूप में या एक कल्चरल कैटेगरी के रूप में इसलिए डील कर रहे हैं कि उनका नदी से एक रिश्ता है।
और उनका अपने उस दिए गए दायरे में उस समाज से क्या रिश्ता है, वह वहाँ की स्थानीय परंपराएं, स्थानीय जो पावर रिलेशंस हैं, जो हिस्टोरिकल एक्सपीरियंसेस हैं, उससे भी निर्धारित होते हैं। तो कोई एक राय बनाना बड़ा मुश्किल है। हाँ प्रभात जी, आपने एक सवाल पूछा था, मैं उसका जवाब याद। आपने पूछा कि नदियों के बारे में ही क्यों, तो उस किताब में मैंने लिखा है शुरू में ही, मतलब पॉलिटिकली करेक्ट होने की चाहत में ही दो बातें मैंने लिख दी हैं। एक तो यह कि मैं पहला आदमी नहीं हूँ जिस पे काम कर रहा हूँ, और लोगों ने भी काम किया, मुझसे अच्छा अच्छा काम किया है, तो जो मुझसे छूट गई है उन अच्छे लोगों की किताबों में है। दूसरी बात यह है कि मेरा जो अनुभव ज्ञान है वो बहुत ज्यादा है नहीं, तो इस सब पे मैं लिख नहीं पाऊंगा, और जब आप ज्यादा इधर उधर जाएंगे तो ये भी काम खराब होगा, वो भी काम खराब होगा। लगे हाथ में ये भी बता दूं, मेरे कई दोस्तों ने कहा इसमें जेंडर कहाँ है, हाँ, और तुमने इसका नदी पुत्र क्यों नाम रख दिया। तो मैंने बाद में अभी सुमित भाई से एक सवाल जवाब में ये बात मैंने कही कि देखिए, किसी भी हिस्टोरिकल टेक्स्ट में या आप कुछ लिख रहे हैं तो आप उसमें जेंडर पर्सपेक्टिव लाने के लिए आपकी ट्रेनिंग उस हिसाब से होगी। अब आप सोच रहे हैं कि जेंडर जेंडर चल रहा है तो आप भी ले आएंगे, तो अभी तो आप कह रहे हैं कि जेंडर नहीं है, फिर आप कहेंगे बहुत खराब समझ है जेंडर की आपकी। तो बहुत सारी चीजें इसमें ना ढूंढिए, मैं ये कहूंगा। धन्यवाद।
एक कमेंट है, कुछ सौ पढ़ा एक प्रताप गढ़ा भी कह सकते हैं। ये शायद जब आप अपना व्याख्यान दे रहे थे उसी संदर्भ में अंकित पाठक जी ने कोई कमेंट दिया है। अगर कोई जूम पर उपस्थित सज्जन कोई सवाल पूछना चाह रहे हैं तो हम उन्हें बोलने का भी मौका दे सकते हैं, अगर लिखने से कतरा रहे हो तो। हाँ, रविकांत कर रहे हैं, रविकांत सर को वो कर आगे। हाँ रविकांत सर पूछिए, आप अनम्यूट हैं आप।
हाँ ठीक है, आ, बहुत मजा आया रमाशंकर जी। आ, एक बात जो अक्सर मैं <coughs> सोचता हूँ और प्रभात ने पछतावे वाली बात कह करके कोसी को भी एक तरह से जो कि शाप ही माना जाता रहा है, और उसको लेकर के दिनेश कुमार मिश्र और तमाम लोगों ने बहुत कुछ लिखा है, लेकिन वो जो वो जो रिश्ता है आ, आ, समाज का आ, मल्लाहों से आमतौर पर, चाहे वो पार कराने वाली बात हो, और आपने बिल्कुल सही कहा कि उस पर बहुत स्पिरिचुअल अर्थ भी है और उसका उस उसकी एक गहराई है जो कि साहित्य की गहराई है और जो अध्यात्म की गहराई भी है। आ, लेकिन साथ साथ वो आ, जो जिंदगी की गहराई है कि आपको पार तो जाना ही है और कोई ना कोई पार करेगा आपको, और वो एक चमत्कार से कम नहीं है आधुनिकता से पहले कि कोई आपको पार करा दे बाढ़ की परिस्थितियों में और लगभग बचा ले, क्योंकि पार करना एक जोखिम भरा काम है। सबको तैरना नहीं आता था, काफी लोगों को आता था, लेकिन इसके पैरेलल, इसके समांतर एक रोमांस भी है कि जब बेनीपुरी बाढ़ का बेटा कहते हैं अपने किसानों को, सिर्फ निषादों को नहीं बल्कि पूरे के पूरे किस, किसानों को कहते हैं, तो उस जो जो ऑर्गेनिक रिश्ता है पानी के साथ और पानी की पानी जनित विभीषिकाओं के साथ और जो पछतावे का इतिहास की कंट्रोल नहीं कर पाते हैं आप, कोशिश तो करते हैं, आधी अधूरी करते हैं, भ्रष्टाचार हो जाता है, गलत नीतियां लेते हैं, पानी को कहाँ जाना चाहिए, पानी को वहाँ ले नहीं जाते हैं, गलत जगह ले जाते हैं और आधी अधूरी परियोजनाएं रहती हैं, और अब तो और बहुत कुछ उसमें जुड़ गया है। बेनीपुरी रेणु जब वो डिस्क्राइब करते हैं बाढ़ को उदाहरण के तौर पर पटना में, तो एक अजीब सा एक्साइटमेंट है, वो एक्साइटमेंट बाद में कहीं गायब सा होता चला जाता है आधुनिकतावादी विमर्श में। तो मुझे लगता है कि काफी कुछ है अभी उस साहित्य में जिसको आपने कहा है कि ठीक है बाकी लोग देखेंगे, हम नहीं देखेंगे, लेकिन उसमें है काफी कुछ उस रिश्ते का मर्म है जो पानी के साथ इंसानों का और अलग-अलग समुदायों का रहा है। बस मैं एक टिप्पणी नुमा चीज है, इसको आप कभी ना कभी एड्रेस करेंगे तो भी, नहीं तो कोई और करेगा। शुक्रिया।
हाँ, शुक्रिया सर। हाँ, तो मैं जो आपकी बात जैसे समझ पा रहा था वो तो ठीक है, और बाढ़ को लेकर जो पचास साठ या उसके पहले के जो लोगों का नजरिया था वो बाद में बदला, और दिनेश मिश्र जी ने तो इस पे कहा है, और न केवल बाढ़ को लेकर बल्कि नदियों को लेकर ही एक जो है पैथोलॉजिकल रवैया जिसे आप कह सकते हैं वह आ रहा है। अभी मैं उसी दिन की बात बता रहा हूँ, मैंने एक आदमी से, वो जैसे आप यहाँ बैठे हैं इस सभागार में, क्या आप सोच रहे होंगे जिस जितने देर में हमने यहाँ अपना भाषण समाप्त किया है, इतने देर में यमुना नदी के 200 मीटर के रेंज में कम से कम 12 या 14 लोग डुबकी लगा चुके होंगे और उसमें कुछ ने पूजा की होगी। अभी अभी इस समय और आप कहेंगे अरे ये कैसा आदमी है कि ये इतनी गंदी यमुना में डुबकी लगा रहा और भयंकर खुश होके डुबकी लगा रहे हैं, ऐसे कोई उस पछतावा नहीं है, कोई नाक नहीं सिकोड़ते अरे राम कहाँ आ गए, इस टाइप का कुछ भाव नहीं है और खूब डुबकी लगा रहे हैं।
बिल्कुल।
आप जाइए यमुना, 22 किलोमीटर दिल्ली में यमुना बैठी है, कहीं भी आप एंटर कीजिए तो आपको नहाते हुए लोग मिल जाए इस समय। उसका, उसके दो कारण हैं। एक तो तात्कालिक कारण है कि गर्मी से उनको राहत मिलती है, तो गर्मी से राहत तो उनको कहीं भी टैप पर मिल जाती, तो गंगा में वो सारी यमुना में नहाने को जाती। मैंने एक आदमी से पूछा कि आप इतने, इतनी प्रदूषित, इतनी गंदी नदी में कैसे नहा सकते हैं? तो कहा कि वो पंजाब की तरफ के थे, उन्होंने कहा अपनी भाषा में कि आपको ऐसा लगता है, मुझे ऐसा नहीं लगता है। ठीक, तो हम कहे कि आपको ऐसा क्यों नहीं लगता? कि नहीं लगता है, ये आप लोग गंदा किए हैं, यमुना खुद थोड़े गंदी हो गई, आपने गंदा किया, यमुना वैसे ही पवित्र है और ये गंदा लोगों ने कर दिया है, और तो वो उसमें नहा रहे हैं। अब ये एक उस आदमी की कहानी है जो उसमें नहा रहा है, और दूसरा जो उसको सोच रहा है। तो इधर आ, मैं जो यमुना के किनारे थोड़ा फील कर रहा हूँ जब तक पानी नहीं बरसता है, इस तर आप देखिएगा कि किस तरीके से मामला, जैसे ही ये अक्टूबर, सितंबर अक्टूबर बीतेगा और दीपावली छठ का मामला आएगा, तो उसमें दो तरीके, दो चीजें आपको बहुत आराम से देखें। एक तो बिहारी लोगों का मजाक उड़ाया जाना कि अरे ये लोग तो चले आए हैं इसमें झाग में नहाने, और दूसरा सरकार की आलोचना करना कि अरे ये तो झाग में नहलवा रही है, और उन लोगों से पूछना तो उसको बहुत ही रिड्यूस कर देना कि ये केवल छठ जो है दिखावे की संस्कृति के रूप में बढ़ रहा है, इसलिए लोग यमुना की प्रदूषित, यमुना के प्रदूषित पानी में नहाने आए हैं। हमें इस बात की थोड़ी पड़ताल करनी चाहिए कि लोग अभी भी प्रदूषित पानी में क्यों नहा रहे हैं, वो ऐसी कौन सी बात है जो लोगों को उससे जोड़ती है। तो इसकी, इसके बारे में बहुत पहले, लगभग दो साल पहले कानपुर में एक महिला ने मुझे उत्तर दिया था, ये वो, वह इस किताब में है कि जो हमारा रिश्ता नदी के साथ है वो आपका नहीं है और इसलिए आप इसे समझ नहीं पाएंगे। तो यही बेसिक मामला है। पहले जो आपको नदियों के प्रति फिल्मों में, गानों में इस समय एक रोमांस दिखता था, उसमें लगभग जो निषाद समुदाय है और शेष समाज वो एक ही धरातल पर दिखता था। अब क्या है, समाज का एक बड़ा हिस्सा नदी से दूर होता चला गया है और दूसरा हिस्सा जो है वहीं का वहीं पड़ा रहेगा। प्रभात जी आप लिटरेचर वाली जो बात कह रहे थे, तो इसमें मैंने जानबूझ के नहीं, एक लंबा सा लगभग दस बारह पन्नों का मैंने एक इसमें लिखा राइटर, फिर उसको अलग किया कि नदियों को लेकर जो प्रार्थनाएं हैं वह कैसे अनुपस्थित होती गई हैं।
और अंतिम बार अगर मैं ठीक ठाक हूं तो निराला ने गंगा नदी के बारे में एक प्रार्थना लिखी। इस समय के जो कवि हैं वो प्रार्थनाएं नहीं लिख पा रहे हैं, क्योंकि प्रार्थना लिखने के लिए बहुत सारी चीजें चाहिए, ठीक ठाक हृदय चाहिए, मन चाहिए, समझ चाहिए, श्रद्धा चाहिए, उसमें बहुत सारी चीजें अनुपस्थित हैं। और फिर नदियों के प्रति आपका पैथोलॉजिकल रवैया, और प्रार्थना करेंगे साहित्यकार और कवि होकर तो आपको लोग पिछड़े मान लेंगे। प्रार्थना एक पिछड़ा हुआ मूल्य है। तो जब जिस समाज में प्रार्थना एक पिछड़ा हुआ मूल्य मान लिया जाए तो उसमें क्या होगा, तो नदियों के प्रति निश्चित ही प्रार्थनाएं गायब होंगी। तो जब ये प्रार्थना गायब हो रही है किसी भी समाज से, तो लोगों का नदियों से जुड़ाव भी गायब हो रहा है, और इसलिए वो उस तरीके वहां उससे जुड़ नहीं पा रहे हैं। इस किताब में एक जगह मैंने ये लिखा है कि एक निषाद ने कहा, मैं एक सरकार ने कहा कि जो थूकते हुए पकड़ा जाएगा या भैंस नहलाते हुए पकड़ा जाएगा उसको दंड दिया जाएगा। तो ये तो बहुत कोई खास बात नहीं, नदियों की अपनी एक वो होती है हाइड्रोलॉजी, उसमें वो अपने को स्वस्थ कर लेती हैं दस बारह किलोमीटर में। तो नदियों में थूकने से, मलमूत्र त्याग करने से, आप इस तरीके से नहीं जैसे दिल्ली और या वो हो गया जो पहले था, या पशुओं के धोने से, शवों को जलाने से इतना दिक्कत नहीं होती थी। दिक्कत तो ये हो गई कि आपने नाले खोल दिए और उनकी पूरी जो आंतरिक गतिविधि है वो खत्म हो गई। तो हमने कहा कि यार इससे क्या होगा, थूक लोग, आप लोग कह रहे हैं कि नदी में थूको ना और उधर नाला आ रहा है। तो उन्होंने कहा कि इलाहाबाद में कि देखिए मामला थूकने और ना थूकने भर का नहीं है, बल्कि आप इससे कैसे डील करते हैं, आपकी श्रद्धा कितनी है इस नदी के ऊपर, आप इससे सम्मान से पेश आइए। और अब यही लोगों में गायब हो गया है, तो जो नदियों के प्रति सम्मान है आ, समाज का, वह गायब होता गया। अब निषाद उसको सम्मान क्यों देता है? क्योंकि उसे रोजी रोटी देती है, उसी से उसका रोजगार सम्मान जुड़ा है, सारी चीज उससे उसकी इज्जत मिलती है, और कोई चीज ऐसी तो मिलती नहीं। तो इसलिए जो कह रहे थे रविकांत जी, वो बात बिल्कुल सही है कि बहुत सारी चीजें नष्ट हो रही हैं, तो उसमें नदियां भी नष्ट हो रही हैं।
एक सवाल प्रवीण का है फिर से, नहीं एक मिनट माइक पे बोलिए।
ये क्योंकि आस्था का विषय बना दिया है, आरएसएस का एक प्रकल्प है गंगा समग्र।
जी जी जी।
गंगा समग्र इसी मुद्दे पर काम कर रहा है, तो वो हिंदुआइजेशन के प्रोसेस में उसको देखता है कि मुझे याद है कि ये कुदासिया बाग के आसपास मैंने उन लोगों से मिला और उनसे सवाल पूछा कि नदियां तो गंदी जो औद्योगिकरण है उससे ज्यादा हो रही है, इससे क्या है?
जी।
तो उसमें उन्होंने कई बार निषाद समुदाय का नाम लिया और वो समुदाय का नाम सिर्फ आस्था के सवाल पर आ रहा है। तो क्या आप इसको ये हिंदुआइजेशन जो प्रोसेस का जो उस उसके वहां वहां पे निषाद समुदाय को कंटेम्प्रेरी में किस तरीके से समझते हैं?
देखिए इस पे तो आ, मैं दिल्ली आया ही था तीन या चार अप्रैल को, ताल कटोरा में बड़ा कार्यक्रम हुआ था और मैं उसमें जाना चाहता था। मुझे कोई वक्ता वक्ता के रूप में नहीं बुलाया गया था, मैं सुनना चाहता था, लेकिन मैं उस दिन जा नहीं पाया किन्हीं कारणों से। लेकिन जो लोग वहाँ उपस्थित थे और उसकी जो रिपोर्ट्स वगैरह देखी, ये आपकी बात सही है उसका। और ये कोई आज की बात नहीं कि निषादों को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ अपने किसी प्रकल्प में लाना चाह रही, बल्कि मामला ये है कि जब आप कहते हैं, ये दोनों तरफ से दो, इतिहास दो धारी तलवार की तरीके से काम करता है। जैसे ही निषाद ये कहते हैं कि हम जो हैं, हमारा एक राजा हुआ करता था जिसने राजा राम की सहायता की थी, तो वो इसमें बहुत ही जोर देकर कहते हैं, उसमें ऐसा लगता है कि एक बहुत ही वेल डॉक्यूमेंटेड चीज है, एक हिस्टोरिसिटी उसमें वो आरोपित कर देना चाहते हैं निषाद समुदाय के लोग। और जब वो ऐसा कहते हैं तो वह राम की ऐतिहासिकता को भी स्वीकार करते हैं। तो राम सांस्कृतिक धार्मिक पुरुष होने के साथ साथ ऐतिहासिक पुरुष हो जाते हैं, और यह बात जो है उनके पक्ष में जाती है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के पक्ष में जाती है। और इसलिए वो कहते हैं कि जहां जहां राम है वहां आपका अस्तित्व है। और खुद बनारस के एक निषाद ने कहा कि हम नहीं होते तो आपके राजा राम कहाँ होते, इसमें लिखा है, हमने नहीं, मतलब उसने कहा था, तो उसने कहा कि हम नहीं होते तो आपके राजा राम कहाँ होते, और जब तक राजा रामचंद्र जी रहेंगे तब तक हम रहेंगे। तो ये उस तरीके से उनको वैलिडिटी भी प्रदान करता है। और निश्चित ही इसमें एक चीज और है, वह यह है कि लगभग सभी छोटी बड़ी नदियों के किनारे छोटे छोटे आंदोलन विकसित हो रहे हैं। तो उन आंदोलनों को आप, और वो आंदोलन आपके जंतर मंतर टाइप के भी नहीं है कि जंतर मंतर पे तो आंदोलन साढ़े तीन बजे दिखने लगता है, लेकिन निषादों का आंदोलन तो नहीं दिखेगा, वो धीमे धीमे आकार लेता है, किसी दिन आएगा किसी दिन नहीं आएगा। तो उसको कैसे आप उस उसको किनारे करेंगे, उसे रास्ता कैसे निकालेंगे, उनको स्टेट की पॉलिटिक्स में कैसे ले आएंगे कि वो आंदोलन खत्म हो जाए। तो नदियों के किनारे जो कई किस्म के जो आंदोलन विकसित हो रहे हैं उनको भी कम करने की यह एक मुहिम है। 2005 में तहलका में ब्रजेश सिंह की एक स्टोरी छपी थी 2005 में तहलका में। तहलका तब अच्छा अच्छी पत्रिका हुआ करती थी, तो उसमें उन्होंने ये लाल सलाम के बारे में बताया है, तो उसके बारे में इस किताब में जिक्र है। तो वहाँ ऑल इंडिया कृषक मजदूर संघर्ष सभा, मैं नाम भूल रहा हूँ, तो इलाहाबाद और कौशाम्बी में वो सक्रिय है, ठीक। तो और वह निषादों के अधिकारों के लिए लड़ रही है, और उस आंदोलन की खास बात यह रही है कि उसमें महिलाएं बहुत सक्रिय हैं। वह 2017 का विधानसभा का चुनाव भी लड़ चुके हैं, हर बार चुनाव लड़ते हैं, हारते हैं, लेकिन चुनाव हमेशा जीतने के लिए तो अधिकांश लोग लड़ते ही नहीं है, जीतने के लिए तो कुछ ही लोग लड़ते हैं। लोग चुनाव इसलिए लड़ते हैं कि वो दिख पड़े, वो अपनी बीइंग को रिप्रेजेंट कर सके, वी आर there. तो वह लोग चुनाव भी लड़ रहे हैं। तो उसको वहाँ इलाहाबाद की आज की भाषा में नहीं, आज की भाषा में नहीं, वहाँ की जो मुख्य धारा की जो मीडिया है उसने कहा लाल सलाम, ये लोग जो है नक्सली हैं। तो वहाँ प्रशासन ने कहा कि नक्सल आंदोलन यहाँ बढ़ रहा है नदी के किनारे, इसको कुचला जाना चाहिए, इसको खत्म किया जाना चाहिए, ये सारी बातें की जानी चाहिए। तो वो हो रहा है। और उसके इस व्याख्यान में जो बात एक छूट गई वह बालू का मामला है ना। तो पूरे भारत भर में, ना केवल उत्तर भारत में बल्कि पूरे भारत भर में जहां जहां धरती तहां तहां बालू, बस बालू खोद रहे हैं। तो उस पर वो कह रहे हैं कि भाई बालू तो अब हमारा है, पहले 1930 के पहले, उन्नीस सौ उनतीस के पहले, आर्थिक महामंदी के पहले सीमेंट जब भारत में इस तरीके से प्रेवलेंट नहीं थी तो बालू भी उस तरीके से भवनों के निर्माण में नहीं आती थी। बाद में ये जो सड़कें वड़कें बनती हैं सब चीज, उसमें बालू बहुत लगती है। अब उसका बेसमेंट बनाने के लिए, बिल्डिंग का बेसमेंट, तो बालू की मांग बहुत तेज हो गई। बालू इनका परंपरागत पेशा तो उन्नीस सौ उनतीस के बाद शुरू हुआ है। अब उसमें कह रहे हैं कि बालू के अधिकार पर हमें वो दिया जाए, प्रेफरेंशियल राइट दिया जाए। उन्नीस सौ सड़सठ में सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन भी आया, उसके अनुपालन में नियम भी बनाए गए, उन नियमों की काट भी लोगों ने खोजी। अभी इसमें आंध्र प्रदेश में ये कहा गया है कि ऐसे समुदाय जो नदियों के किनारे हैं और जो बालू वगैरह का काम करते हैं, उनका सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाया जाएगा और वह बालू निकालेंगे। तो इसमें एक बहुत ज्यादा कंटेस्टेशन हो रहा है कि बालू कौन निकालेगा, इसको लेकर खूब आंदोलन हो रहे हैं। वो आंदोलन एक जगह जाकर वामपंथ की तरफ जाते हुए प्रतीत होते हैं। तो उसको आप कैसे डील करेंगे, सरकार के लोग उसको कैसे डील करेंगे? तो उसके लिए ये जो सांस्कृतिक पेशबंदी है वो थोड़ा आसानी पैदा कर देती है कि लोग उन सारे मुद्दों की बजाय इन सारे मुद्दों पर बात करना शुरू करें और कह दें कि नदी हमारी है, हम इससे जुड़े हैं, सब कुछ ठीक ठाक है, इस टाइप की बातें। तो उससे बचने का भी एक, एक रास्ता हो सकता है ये।
आ, तो आ, मेरे ख्याल से अब कोई सवाल बचे नहीं हैं। आ, किसी को अगर कोई सवाल ना हो तो हम ओके। सो अगर एक सवाल है तो फिर लगे हाथ मैं दूसरा भी पूछ ही देता हूँ। <laughs> तो पहले मैं एक पूछ लेता हूँ, वो इसी से पिछले वाले सवाल से निकटता है उसकी। आपने कहा कि सांस्कृतिक पेशेबंदी से जो आर्थिक या वामपंथी नुमा जो अधिकार के लिए धरना प्रदर्शन या मांगे या राजनीति जो होती हैं उनको कमजोर किया जाता है। हालांकि इसकी एक समझ और है कि अगर हम सांस्कृतिक शब्दावली में या इन मांगों को उससे बिना दुराव किए हुए उठाएं तो ऐसे अधिकार से संबंधित आंदोलन जो है, जनाधिकार संबंधित आंदोलन, वो और पुष्ट होते हैं। इस पे छोटी सी टिप्पणी अगर आप कर दें। अब आप बताइए महाशय।
इलाहाबाद में मड़ौका, अरैल, छतनाग और बनारस में रामचंदीपुर, इन सब में इन घाटों पे मैंने, मेरे घर में बालू का काम होता है, मेरे भैया करते हैं, तो वहाँ पे लोकल पॉलिटि निषादों की जो आबादी है वो उसमें महीने का डेढ़ लाख रुपया रंगदारी भी मांगती है। उसका आपको कभी अनुभव हुआ इस बात का कि हमें रंगदारी भी चाहिए इसमें, लाइक गुंडा टैक्स?
देखिए, अब आप इसका बहुत इनफॉर्मल बना देंगे और मैं इसको वहाँ रिकॉर्ड नहीं कहूँगा। तो बहुत सारी बातें हैं जो आप किताबों में नहीं लिख सकते, उसको केवल फील कर सकते हो या उसकी थोड़ी चीज़ें आ सकती हैं। तो ये दोनों तरफ से है। और वहाँ बालू खनन के कारण एक छोटा सा शक्तिशाली वर्ग उभरा है निषादों में, लेकिन वो इतना नहीं है कि वो मुख्य धारा के किसी वृत्तांत को या किसी धक्के को चुनौती दे सके। तो ये इस ये कहना बहुत वो होगा कि वो ऐसा कर रहे हैं, रंगदारी मांग रहे हैं, ऐसा नहीं है। और जहाँ तक ये कोई एक घटना हो सकती है, ये कोई मतलब जगह जगह का तो मामला नहीं, कम से कम मैं दो सौ कम से कम मैं 200 किलोमीटर, 200 ज़्यादा 400 किलोमीटर जो गंगा मैंने तय, उसके किनारे जो मैंने काम किए हैं, और लगभग 60-70 किलोमीटर यमुना, तो वहाँ तो ऐसा नहीं मुझे दिखा। और कोई एक बार नहीं, मैं बहुत बार बार गया, तो वो
नौसाद एक, हाँ हाँ ठीक है।
सवाल नहीं मैं कहूँगा, ऑन है ना, कि जैसे आपका किताब का नाम नदी पुत्र है, तो नदी पुत्र को आप समझ रहे हैं, एज ए प्रोफेशन समझ रहे हैं, एज ए कास्ट समझ रहे हैं? क्योंकि दूसरी बात कि इसको फिर अभी बहुत सारे सवालों से निकल के आया कि रिलीजन से भी जुड़ रहा है, और ये आपकी किताब में ये स्पष्ट है कि ये उत्तर भारत बेस्ड है, लेकिन आ, मैं अगर बिहार यूपी से थोड़ा आगे जाके बिहार में देखें तो बिहार में आजकल, या इसको हम मॉडर्नाइजेशन इफेक्ट कहें या जो भी कह सकते हैं कि हमारे यहाँ जो नीतीश सरकार आने के बाद वहाँ पोखर की योजना चलाई गई नीतीश सरकार के द्वारा। तो अब पोखर योजना आने के बाद जो अभिजात वर्ग या, या कह सकते हैं हम जो गांव में एलिट लोग, चाहे किसी कास्ट से हो सकता है, जिस जो पैसा संपन्न मतलब सुखी संपन्न है, वो लोग पोखर के लिए लोन लेकर अब मछली पालन करना शुरू कर दिया है। तो वही इसलिए इसी संदर्भ में पूछना चाह रहा था कि आप नदी पुत्र को एज ए प्रोफेशन समझ रहे हैं, एज ए कास्ट समझ रहे हैं, एज ए कम्युनिटी समझ रहे हैं?
जिन अर्थों में जात शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, मैं बहुत ही तकनीकी मतलब कागजी शब्दों में कहूँगा, जात मतलब जिस आधार पर जात प्रमाण पत्र जारी किए जाते हैं, ठीक, उस अर्थ में यहाँ जाति का इस्तेमाल नहीं हुआ है, बल्कि यहाँ पर निषाद एक समुदाय के रूप में जेनरिक उसमें इसमें प्रयोग किया गया है और उसमें कई जातियां हैं जिनको की अलग अलग जाति प्रमाण पत्र जारी किए जाते हैं उत्तर प्रदेश में ओबीसी की कैटेगरी में। तो यहाँ पर निषाद एक अम्ब्रेला कैटेगरी है, उसके नीचे छोटी छोटी जातियां हैं। और आप ये पाएंगे कि जैसे ही बुंदेलखंड की तरफ बढ़ेंगे, इधर राजनीति के कारण उन्होंने एक राम कुमार जी हैं वहां पर, तो उन्होंने बनाया एक संगठन की अखिल भारतीय निषाद, नाम में कुछ गड़बड़ हो सकता, अखिल भारतीय निषाद लोधी बिंद कश्यप एकता महासभा ऐसा करके बनाया। तो ये इसलिए कह रहे हैं कि मैं शुरू में ही बता रहा था कि अस्सी के बाद जब ये अस्मिता आधारित आंदोलन ज्यादा हुए तो लोग छोटे छोटे ग्रुप में बढ़ना शुरू हुए। आप देखिए उत्तर प्रदेश का चुनाव, उसके बाद में आप कई शब्द, आप दिल्ली के लड़के खूब शब्द गढ़ते हैं, कमेरा वर्ग, हाँ अब कमेरा कोई जात नहीं है, कल को हो सका कमेरा कोई जात हो जाए और सब लोग हैं कमेरा वर्ग के लोग इतने हैं। या जैसे अब वहाँ साक साक जो हैं या मौर्या हैं, जो सब्जी उगाने वाली जातियां हैं, वो कई जातियां हैं, ठीक, ओबीसी में, और वो इकट्ठा होते होते एक उसमें आ रही हैं। जो सब्जी उगाने वाली जातियां हैं उत्तर प्रदेश में, वह इकट्ठा होते होते एक आ रही हैं और अपनी ताकत बनाना चाहती हैं। इसी तरीके से जो जातियां तेल से संबंधित काम कर रही हैं वो इकट्ठा होते आ रही हैं। जो लड्डू बनाने का काम, हलवाई, विभिन्न, जैसे एक हलवाई तो एक पेशेवर नाम है कि जो जिलेबी बनाता है, लड्डू बनाता है, लेकिन जो जातियों के इतिहास पर काम करते हैं वो बता सकते हैं कि बीस किस्म के लोग जो हैं वो इसका काम करते हैं। अब वो एक उसमें आ रहे हैं। कायस्थों की कई श्रेणियां हैं, वो चित्रगुप्त होकर इकट्ठा आ रहे हैं। ब्राह्मणों के बारे में जान ही रहे हैं, ठाकुरों के बारे में जान ही रहे हैं, लालाओं के बारे में जान ही रहे हैं। मुझे क्षमा करें इस तरीके से शब्द इस्तेमाल करने के लिए, लेकिन है तो है। तो लोग इस तरीके से इकट्ठा हो रहे हैं और यही राजनीति का संघर्ष बिंदु है। इसी में सोशल साइंस, इसी में देश का इतिहास सब निकल रहा है, आ रहा है, जा रहा है।
बहुत बहुत शुक्रिया रमाशंकर, आपने इतना विचारोत्तेजक और बहुत ही थॉट प्रोवोकिंग व्याख्यान दिया। और मैं अब इस सेशन का अंत करने जा रहा हूँ।
आ, बस कुछ औपचारिक धन्यवाद देने के बाद बहुत बहुत धन्यवाद स्पीकर को, बहुत बहुत धन्यवाद स्पीकर को बुलाने की में आगे रहने के लिए निशिकांत कोलगे जी का, और उसके साथ साथ अयोध्या और सचिन का, और जाहिर है आप सभी श्रोताओं का बहुत बहुत धन्यवाद।